Citizenship अमेंडमेंट एक्ट 19। तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि Citizenship अमेंडमेंट एक्ट 19 जो आया है वह स्पेशली ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड के आधार पर आया है, मानवता के आधार पर आया है। और यहाँ क्वेश्चन फिर उठ रहा है कि आखिर ह्यूमैनिटीज के आधार पर क्यों आया है। तो यहाँ भी आपका ये आंसर होगा कि चूंकि हम लोग यूएनओ के मेंबर हैं और यूएनओ में 1948 में एक डिक्लेरेशन हुआ था, universal declaration of human rights, मैंने आपसे पहले भी कल चर्चा किया था, यानी मानवाधिकार पर सार्वभौमिक घोषणा। 1948 में यूएनओ के जो भी मेंबर्स कंट्री थे उन्होंने इस डिक्लेरेशन पर साइन किया था। और इस डिक्लेरेशन का एक ही ऑब्जेक्टिव कि अपने अपने देशों में जो भी मेंबर कंट्री हैं वे सारे मेंबर कंट्री अपने अपने देशों में वे ह्यूमन राइट्स को कंजर्व करके रखेंगे, संरक्षित करेंगे, यानी ह्यूमन राइट्स को, मानवाधिकार को वह प्रोटेक्शन देंगे। अब यहाँ पर यह मुद्दा है कि आखिर ह्यूमन राइट्स किसका वॉयलेशन होगा तो हम कंजर्व करेंगे। यहाँ पर ह्यूमन राइट्स का मतलब क्या हो जाता है, मानवाधिकार का मतलब क्या हो जाता है, तो आपको हमेशा दो चीज ध्यान रखनी पड़ेगी। यहाँ ह्यूमन राइट्स का मतलब ये हो जाता है कि कोई भी कंट्री, यानी सारे कंट्रीज अपने अपने देशों में रहने वाले माइनॉरिटीज को, माइनॉरिटीज की सेफ्टी को लेकर प्रोटेक्शन देंगे। यानी सारे देश अपने अपने देश में रहने वाले, ठीक, अल्पसंख्यक वर्गों को वह सुरक्षा प्रदान करेंगे। पहला चीज क्लियर कि अपने अपने कंट्री में रहने वाले माने माइनॉरिटीज को वह मेजोरिटी ऑफ द पीपुल्स से प्रोटेक्शन देंगे। और दूसरा चीज कि उनकी सोसाइटी में जो भी रहने वाला डिप्राइव्ड सेक्शन है या एक्सप्लॉइटेड सेक्शन है, यानी उस देश के समाज में रहने वाले जो भी वंचित तबका है या शोषित तबका है, उनको भी वह सुरक्षा प्रदान किया जाएगा, उनको भी प्रोटेक्शन दिया जाएगा। यहां पर ह्यूमन राइट्स का मतलब यही हो जाता है, क्योंकि हर सोसाइटी में मेजॉरिटी ऑफ द पीपल्स होती है और साथ ही साथ कुछ अद-, अलग, अलग रिलीजियस ग्रुप भी रहते हैं, उन्हीं को हम लोग माइनॉरिटीज कहते हैं। तो यूएनओ के मेंबर होने के कारण हमने भी 1948 में यहाँ पर इस डिक्लेरेशन पर साइन किया था कि हम, हम अपने देश में ह्यूमन राइट्स को कंजर्व तो करेंगे ही, और प्लस अपने अगल-बगल के देशों में भी अगर ह्यूमन राइट्स का वायलेशन होता है तब भी हम शांत नहीं बैठेंगे, बल्कि उसके खिलाफ हम एक्शन लेंगे और जो भी आवश्यक स्टेप हो सकता है उस स्टेप को हम उठाएंगे।
केवल अपने टेरिटोरीज में ही ह्यूमन राइट्स को हम कंजर्व नहीं करेंगे, बल्कि हमारे सराउंडिंग एरिया में अगर कहीं भी ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है, कहीं भी मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा है, तो वैसी स्थिति में हम वहां भी जो भी नेसेसरी स्टेप होगा, आवश्यक कदम होगा, हम वो नेसेसरी स्टेप को उठाएंगे। क्लियर? तो यूएनओ के इसी ह्यूमन राइट्स डिक्लेरेशन पर सिग्नेचर करने के बाद, करने के कारण हमारे यहाँ बहुत दिनों से यह डिमांड चली आ रही थी कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, यानी पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, चूंकि ये तीनों इस्लामिक देश हैं, ठीक, वहां पर तीनों इस्लामिक देश हैं, तो मतलब ये हो गया कि ये तीनों देश में इस्लाम जो है वह मेजोरिटी ऑफ द मेजोरिटी में है। क्लियर? इन तीनों देशों में चूंकि इस्लाम जो है मेजोरिटी में है, इस्लामिक कंट्री है, तो ऑब्वियस सी बात है इन देशों में रहने वाले गैर इस्लामिक, गैर इस्लामिक का मतलब हो गया जो इस्लाम को छोड़कर अन्य रिलीजियस ग्रुप जो रहता है, ये जो रिलीजियस ग्रुप हैं वहां से चूंकि मेजॉरिटी ऑफ द पीपल के द्वारा इन रिलीजियस ग्रुप के ऊपर, इन माइनॉरिटीज, इन देशों में रहने वाले माइनॉरिटीज के ऊपर टॉर्चर किया जाता था, रिलीजियस टॉर्चर किया जाता था, और उस टॉर्चर से बचने को लेकर ही, उस टॉर्चर से अपने लाइफ को सेव करने को लेकर ही वे भारत में इमिग्रेंट किए हुए थे, भारत में वे आए हुए थे और भारत में एज ए शरणार्थी के तौर पर रह रहे थे, शरणार्थी के तौर पर ये रह रहे थे। क्लियर? ये लोग इमिग्रेंट थे और यानी अप्रवासी थे और भारत में एज ए शरणार्थी के तौर पर रह रहे थे और भारत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बार बार रिक्वेस्ट करते थे कि जब भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इनके खिलाफ एक्शन लेना शुरू करती थी कि भाई आप वापस जाइए, आपका वीजा के जो टेन्योर है वो समाप्त हो चुका है, जब भी गवर्नमेंट इनके खिलाफ कोई एक्शन लेना चाहती थी तो ये लोग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मर्सी लगाया करते थे, ठीक, कि आप हमें वापस उन देशों में नहीं भेजें, क्योंकि वहां अगर हम जाएंगे तो हमारी लाइफ को खतरा है, हमें वहां पर मार दिया जाएगा, हमारे आगे वाले जनरेशन के लाइफ सिक्योर नहीं है, तो आप हमें उन देशों में नहीं भेजें, बल्कि अगर आपको भेजना ही है तो आप हमें यहीं पर भारत में ही हमें कैपिटल पनिशमेंट यानी फांसी पर चढ़ा दें या हमें ही यहाँ पर मौत दे दें आप। वे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मर्सी के आधार पर यानी एक तरह से रिक्वेस्ट किया करते कर रहे थे कि आप हमें भारत की नागरिकता दे दो और नहीं तो आप मुझे उन देशों में नहीं भेजो। क्लियर? तो ये उनकी डिमांड बहुत दिनों से थी।
हेलो, पीछे नहीं जाने का, हेलो हेलो हेलो, इधर आगे, यहाँ आगे, आगे सीट खाली है भाई, एक तुम्हारे लिए वैकेंट है यहाँ पर। अमित सर ने बोला है। अरे वो रिक्वेस्ट, वो क्लास का टीचर नहीं है भाई, मैं टीचर हूँ, यहाँ बैठो, यहाँ सेकंड रूम में बैठो। क्लियर? तो यहाँ पर ये बहुत दिनों से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से रिक्वेस्ट कर रहे थे और उनके इसी रिक्वेस्ट को फुलफिल करने के लिए ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने Citizenship अमेंडमेंट एक्ट 19 लेकर आई, यान-, यानी कि नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 लेकर आई। क्लियर? तो हमेशा ये जो एक्ट लेकर आया गया है, आप हमेशा ध्यान रखना है कि ह्यूमैनिटीज के आधार पर लाया गया है, मानव, मानवता के आधार पर लाया, लाया गया है, क्योंकि ये लोग बार बार भारत सरकार से अपील कर रहे थे, ठीक, कि आप हमें अपनी सिटीजनशिप अपना दे, आप हमें उन देशों में नहीं भेजे जहां से हम लोग आए हुए हैं, ठीक। और उनकी इसी मर्सी को सुनते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनके डिमांड को फुलफिल करने के लिए ही आपको Citizenship एक्ट 1955 में अमेंडमेंट करते हुए, 2019 में अमेंडमेंट करते हुए यह एक्ट लेकर आई, सिटीजन, जिसको हम लोग Citizenship अमेंडमेंट एक्ट 19 कहते हैं। क्लियर यहाँ पर? तो मुद्दा यह है, पहला क्वेश्चन यह बन रहा है कि आखिर ये बिल क्यों लेकर आया गया, किसके लिए लेकर आया गया। तो पहला आंसर इसका हो जाएगा कि यह बिल बेसिकली तीन देशों में रहने वाले, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में रहने वाले माइनॉरिटीज के लिए लेकर आया गया। यानी पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में रहने वाले अल्पसंख्यक वर्गों के लिए लेकर आया गया। और ये कैसे माइनॉरिटीज, यानी वैसे माइनॉरिटीज जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से माइग्रेट करके हमारे यहाँ इलीगली रह रहे हैं, हमारे यहाँ गलत तरीके से वे भारत में रह रहे हैं, और भारत में रह रहे हैं तो एक शरणार्थी के तौर पर रह रहे हैं। क्लियर? तो इसके लिए ये बिल लेकर आ गया। और किस ग्राउंड्स के आधार पर? तो ह्यूमैनिटीज ग्राउंड्स के आधार पर, केवल मानवता के आधार पर, ठीक। उनकी भारत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बार बार ये अपील कर रहे थे कि आप हमें अपनी नागरिकता दे दीजिए, हमें उस देश में नहीं जाना है जहां से हम अपने लाइफ को बचा कर लेकर आए हैं। क्योंकि आप लोग जानते हो कि, कि ये जो देश है पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, ये चूंकि इस्लामिक कंट्री है, ठीक, और ऑब्वियस सी बात है कि इस्लामिक, इस्लाम धर्म को अपनाने वाले वहां पर मेजोरिटी में है, तो इनके ऊपर, इन देशों में पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में इनके ऊपर कभी भी रिलीजियस टॉर्चर नहीं किया जा सकता है। वे ये लोग चूंकि मेजॉरिटी में रहते हैं तो इनके ऊपर कोई भी धार्मिक अत्याचार या प्रताड़ना किसी के द्वारा नहीं किया जाए, क्योंकि ये लोग खुद ही मेजॉरिटी में हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, इन देशों में रहने वाले गैर इस्लामिक जो लोग हैं, स्पेशली छह कम्युनिटीज, हिंदू, हिंदू, बौद्ध, जैन, सिख, ईसाई एंड पारसी, इन छह कम्युनिटीज के ऊपर ये लोग जो मेजॉरिटी ऑफ द पीपल है पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के, इनके ऊपर religious tortures, social tortures, political tortures और इकोनॉमिक टॉर्चर्स, यानी हर लेवल पर ये लोग इनके ऊपर टॉर्चर किया करते थे। रिलीजियस टॉर्चर का मतलब ये हो जाता है कि इनके मंदिरों को या जो भी इनके यानी रिलीजियस मंदिर हो गया या आपको गुरुद्वारा हो गया या कुछ भी हो गया, उसको ये लोग तोड़ दिया करते थे, उसमें आग लगा देते थे या उनमें तरह तरह के इलीगल काम किया करते थे। सोशल टॉर्चर की अगर बात किया जाए तो हम लोग अक्सर सुनते हैं कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में, अरे पीछे क्यों मुड़े, पीछे मुड़ोगे एक्सीडेंट होगा, है ना। और निर्भया कांड के बाद थोड़ा सा सीरियस भी रहना है, क्लियर? मैं पहले भी चर्चा कर चुका हूं, है नहीं? आगे कहीं भी बैठना है, बिल्कुल अपने आप पर कंट्रोल करते हुए बैठना है, नो आगे हाथ पांव करना है, पीछे उछे नहीं देखना है, इशारा उशारा कोई नहीं करना है, सिर्फ मेरे तरफ कॉन्सेंट्रेट होना है। तो कहने का मतलब ये हो गया कि आपको सोशल टॉर्चर का मतलब हो गया कि इन देशों में रहने वाले जो मेजोरिटीज हैं, ठीक, ये क्या करते थे कि इन अपने देशों में रहने वाले रहने वाले गैर इस्लामिक लोगों के ऊपर, गैर इस्लामिक लोगों की लड़कियों को जो काफ़ी कम एज की होती थी उनका किडनैप कर कर, ठीक, उनकी शादी, उनकी मैरिज जो होती थी अपने से जस्ट डबल उनके आदमी से करवाई जाती थी। उनको किडनैप कर कर उनका जबरदस्ती रिलीजियस रिलीजन चेंज करने के करने को लेकर उनके ऊपर प्रेशर डाला जाता था। अगर कोई बच्ची या महिला अगर रिलीजन चेंज नहीं कर रही है तो उसको सीधे मार दिया जाता था, मार दिया जाता है, ठीक। इकोनॉमिक टॉर्चर का मतलब हो गया कि उनके जो भी बिजनेस हैं, जो भी उनकी दुकानें हैं या जो भी उनकी इंडस्ट्री है, कभी भी उनके खेतों में, खलिहानों में जो भी फसल वगैरह हुआ है उसमें आग लगा दिया जाता था, या उनके जो ऑफिस हैं या बिजनेस का जो ये है उन सब में आकर अक्सर लूटपाट की जाती थी या आग वगैरह लगाया जाता था।
तो ये रिलीजियस टॉर्चर हो गया। तो हर लेवल पर उनके ऊपर टॉर्चर किया जाता था। तो वे अपने लाइफ को बचाने को लेकर, वे अपने लाइफ को बचाने को लेकर वे भारत में आए हुए थे, भारत में आए हुए थे। और ये भारत में जो रह रहे थे वह एक तरह से घुस अप्रवासी के तौर पर इमिग्रेंट थे। क्लियर? तो गवर्नमेंट ऑफ, और ये रह रहे थे और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बार बार ये अपील किया करते थे, जब भी इनके खिलाफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्शन लेने की लेती थी तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बार बार अपील करते थे कि हमें अपने देश में वापस आप नहीं भेजो, अगर हमें उस देश में भेजना ही है तो आप हमें ही यहीं पर मौत दे दो। तो उनकी इस मर्सी पर ये एक्ट लेकर आया गया। और यह एक्ट जो है स्पेशली इन देशों में रहने वाले इन्हीं माइनॉरिटीज को नागरिकता देने के लिए लाया गया है। यानी पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के रहने वाले ऐसे इमिग्रेंट जो अपने लाइफ को बचाने को लेकर, अपने लाइफ को सुरक्षित करने को लेकर भारत में इमिग्रेंट के तौर पर रह रहे हैं, उन्हीं लोगों को नागरिकता देने के लिए यह एक्ट लाया गया है। उन्हीं लोगों को नागरिकता Citizenship देने के लिए यह एक्ट लाया गया है। अब मुद्दा यह है कि आखिर यह एक्ट क्यों लाया गया है? क्योंकि नागरिकता जो है वो देने की अगर बात की जाए, नागरिकता की प्राप्ति कैसे होती है, तो आप हमेशा जानते हो कि इसको लेकर पार्लियामेंट ने एक एक्ट बनाया है और वह एक्ट क्या कहलाता है? Citizenship एक्ट 1955। और इसी एक्ट के माध्यम से acquisition of citizenship and termination of citizenship की चर्चा होती है। यानी नागरिकता की कैसे प्राप्ति होगी, एक्वाजिशन ऑफ Citizenship, और नागरिकता की समाप्ति कैसे होगी, वह Citizenship act, Citizenship act 1955 में इसका प्रोविजंस किया गया है। और अब आप कह सकते हो फिर इसका प्रोविजंस किया गया इस एक्ट में, तो फिर ये एक्ट लाने की जरूरत क्यों पड़ी, इसमें अमेंडमेंट करने की आवश्यकता क्यों पड़ी? क्लियर? तो इस कारण इसमें एक्ट में अमेंडमेंट करने की आवश्यकता पड़ी, क्योंकि Citizenship एक्ट 1955 किसी भी इमिग्रेंट को, अप्रवासी को नागरिकता देने से रोकता है। Citizenship act 1955 clear cut message देता है, क्लियर कट ये बात को प्रोविजंस किया गया है कि कोई भी अप्रवासी हो, कोई भी इमिग्रेंट हो, चाहे वो किसी भी रिलीजन के हो, ठीक, उनको किसी भी कीमत पर भारत की नागरिकता Citizenship नहीं दी जाएगी। आ जाओ यहां, जाओ यहां।
ये आप लोग यहाँ रख लो, रखो तो यहाँ रख लेना। तो हमेशा Citizenship एक्ट 1955 किसी भी इमिग्रेंट को सिटीजनशिप देने से रोकता है, यानी किसी भी अप्रवासी को वह नागरिकता देने से मना करता है, रोकता है। क्लियर। अब ये चूंकि ये लोग जो आए हुए हैं पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से, ये जो माइनॉरिटीज के लोग यहाँ पर आए हुए हैं, ठीक, इन्हीं को नागरिकता देनी थी और ये लोग भारत में इमिग्रेंट के तौर पर रह रहे थे, यानी भारत में ये क्या थे, अप्रवासी थे। क्लियर। और Citizenship एक्ट सीधे कहता है कि कोई भी अप्रवासी हो, इमिग्रेंट हो, उनको नागरिकता नहीं दी जाएगी, सिटीजनशिप नहीं दी जाएगी, चाहे वो किसी भी रिलीजन के हों, किसी भी कम्युनिटीज के हों। क्लियर ना? तो ये चूंकि इमिग्रेंट को नागरिकता देने से रोकता है, इसी कारण से इस एक्ट में अमेंडमेंट करते हुए, चूंकि इनको हमें सिटीजनशिप देना है, ठीक, इसी कारण से इस एक्ट में अमेंडमेंट करते हुए यह एक्ट लाया गया सीएए। क्लियर। और इस एक्ट लाकर 2019 में इस एक्ट को लाकर ये जो भी माइग्रेंट इमिग्रेंट हैं पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आने वाले जो भी माइनॉरिटीज हैं, इस एक्ट के माध्यम से उनको इमिग्रेंट नहीं कहा जाएगा, उनको अप्रवासी नहीं माना जाएगा। यानी इस एक्ट के मा-, इस एक्ट को लाकर इनकी जो स्टेटस थी इमिग्रेंट की, किसकी, जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से जो माइनॉरिटीज आए हुए हैं, जो भारत में रह रहे हैं, क्लियर। तो इस एक्ट को लाकर इसमें कुछ अमेंडमेंट किया गया। पहला अमेंडमेंट यह किया गया, Citizenship एक्ट 1955 में अमेंडमेंट किया गया। किस एक्ट के माध्यम से, इसमें, इस एक्ट को लाकर पहला अमेंडमेंट यह किया गया कि इनको जो इमिग्रेंट कहा जाता था, अप्रवासी कहा जाता था, अब से इनको अप्रवासी नहीं माना जाएगा, इमिग्रेंट नहीं माना जाएगा। क्लियर ना? और ये जिस डेट से भारत में आए हैं, यानी 31 दिसंबर 2014 के पहले, 31 दिसंबर 2014 से पहले जो भी माइनॉरिटीज पाकिस्तान और बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आकर भारत में इमिग्रेंट के तौर पर रह रहे हैं, ठीक, इस एक्ट के माध्यम से इनको इमिग्रेंट नहीं माना जाएगा। और 31 दिसंबर 2014 के पहले जो भी आने वाले माइनॉरिटीज हैं, ठीक, उनको जब से वे भारत में आए हुए हैं, जब से वो भारत में रह रहे हैं, उस डेट से उनको भारत का नागरिक माना जाएगा, उस डेट से उनको भारत की सिटीजनशिप दी जाएगी। क्लियर? अब आप कह सकते हो इससे फायदा क्या है, इससे फायदा क्या है? तो सबसे पहले तो हमें यह देखना होगा कि अप्रवासी आखिर किसे कहा जाता है, इमिग्रेंट किसे कहा जाता है, तब इसका बेनिफिट्स का पता चलेगा। तो जनरली इमिग्रेंट को डिफाइन करते हुए Citizenship एक्ट 1955 में इमिग्रेंट को परिभाषित करते हुए, अप्रवासी को परिभाषित करते हुए कहा गया है, डिफाइन करते हुए कि वैसा पर्सन्स, दो चीज हमेशा ध्यान रखिएगा, वैसा पर्सन्स जो बिना वैलिड डॉक्यूमेंट्स के, बिना किसी वैध दस्तावेज के भारत में रह रहा हो, बिना किसी वैलिड डॉक्यूमेंट्स के, क्लियर, भारत में रह रहा हो, पहला चीज। और दूसरा चीज ध्यान रखना है कि वैसा व्यक्ति जो वैलिड डॉक्यूमेंट से भारत में आया हुआ है लेकिन उसके वीजा की टेन्योर समाप्त हो गई है, उसके बावजूद वह भारत में रह रहा हो, यानी उसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भारत में रहने के लिए जितने दिन की परमिशन दी है वह परमिशन आवर्स जो है वह समाप्त हो चुका है, फिर भी वह भारत में रह रहा है, ठीक। तो इन्हीं दो कैटेगरी के लोगों को हम लोग इमिग्रेंट अप्रवासी मानेंगे और ऐसे अप्रवासियों को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपनी सिटीजनशिप कभी भी नहीं देगी, अपनी नागरिकता कभी भी नहीं देगी। क्लियर? तो आप लोग हमेशा, मैं बार बार चर्चा किया हूं कि एक पासपोर्ट होता है और एक वीजा होता है। पासपोर्ट का मतलब हो जाता है जस्ट लाइक आपका आइडेंटिटी कार्ड, ठीक है ना। आप फौरन विदेश में जाओगे तो आपका voter ID card, Aadhaar card काम नहीं करेगा, यह केवल इंडिया के लिए अप्लीकेबल है, ठीक। लेकिन विदेश में जाओगे तो आपका कोई ना कोई आइडेंटिटी कार्ड तो होना चाहिए जो आपके बारे में पूरा डिटेल दिया हो, तो वह पासपोर्ट कहलाता है। Passport, passport is just like a identity card, clear. और वीजा का मतलब हो जाता है कि वह परमिशन लेटर्स, यानी जिस भी कंट्री में आप जाते हैं, जा रहे हो, उस देश की गवर्नमेंट आपसे ये क्वेश्चन राइज कर सकती है कि आप क्यों हमारे कंट्री में आना चाहते हो। मान लो आप अमेरिका जाना चाहते हो तो स्वाभाविक सी बात है अमेरिका जाने के पहले अमेरिकन गवर्नमेंट से आपको परमिशन लेना पड़ेगा।
परमिशन लेना पड़ेगा। तो परमिशन लेते वक्त गवर्नमेंट आपसे पूछ सकती है कि आप क्यों अमेरिका आना चाहते हो, क्लियर? तो आपका जवाब होगा कि भाई या तो मैं, अ, स्टडी के व्यू पॉइंट से आना चाहता हूं, या बिजनेस के व्यू पॉइंट से, या जॉब के व्यू पॉइंट से, या टूरिज्म के व्यू पॉइंट से, घूमने फिरने के व्यू पॉइंट से। तो जो भी पर्पस हो उसी पर्पस के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको परमिशन देती है कि हाँ ठीक है आप आ सकते हो, लेकिन आप इतने से इतने ड्यूरेशन के बीच आप रह सकते हो। आप हमारे देश में 2 साल, 3 साल, 10 दिन, 15 दिन, 6 महीना, जितना भी ड्यूरेशन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपके ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखते हुए, आप किस पर्पस से उस देश में जा रहे हो उस ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको परमिशन देगी। क्लियर ना? उसी को हम लोग क्या कहते हैं, माने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नहीं देगी बल्कि जिस कंट्री में जा रहे हो वो कंट्री आपको परमिशन देगी, तो उसी को हम लोग वीजा कहते हैं। क्लियर ना? क्लियर यहाँ पर? तो हर इमिग्रेंट, हर विदेशी को, हर फॉरेनर्स को हमेशा अपने साथ पासपोर्ट और वीजा रखना जरूरी है। हम्म, आगे आओ, आगे यहाँ, यहाँ पर आओ, आगे। हाँ क्या बोले, ये चेयर लेकर यहाँ बैठ जाओ, बैठ जाओ। हाँ कहाँ के लिए? हाँ माने अगर आउट ऑफ इंडिया कोई बाहर से अगर आ रहा है अमेरिका, हाँ हाँ सेंट्रल को, हाँ बिल्कुल ही सिटीजनशिप को रेगुलेट करने का राइट्स केवल और केवल सेंट्रल गवर्नमेंट को है, सेंट्रल गवर्नमेंट को है। क्या बोल रहे हो? 31 दिसंबर 2014 के पहले जो आए हुए हैं, ये वाली डेट क्यों? ये गवर्नमेंट ने अपना जब ये एक्ट लेकर 2015 में जब एक बार ये जब एक्ट लेकर आई थी, 2019 में जब एक्ट लेकर आई थी, तो उसके पहले बेसिकली क्या था कि ये लोग उस समय से भारत में रह रहे थे और इनके खिलाफ तरह तरह के एक्शन गौर पुलिस के द्वारा लिए गए थे, और जो ह्यूमैनिटीज के आधार पर ये बार बार डिमांड कर रहे थे, ठीक, तो उसी को ध्यान में रखते हुए ये एक्ट लेकर आया गया और ये ड्यूरेशन रखा है। इसका कोई लॉजिक नहीं है बेसिकली, ठीक ना। माने गवर्नमेंट ने एक तरह से ये बहुत ही सेंसिटिव मुद्दा हो गया। गवर्नमेंट अगर चाहती तो 2015 में ही इस एक्ट को ला सकती थी, लेकिन बहुत ही सेंसिटिव मुद्दा था, ठीक, तो गवर्नमेंट इसको लास्ट में 2019 में लेकर आई। अब क्यों आ रहा है जस्ट वो भी चर्चा मैं कर रहा हूं, क्लियर यहाँ पर। तो इमिग्रेंट किसे कहा जाता है, अप्रवासी किसे कहा जाता है? तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि इमिग्रेंट को, अप्रवासी को जो डिफाइन किया गया है वह सिटीजनशिप एक्ट 1955 में डिफाइन किया गया।
और उस डिफिनेशन के तहत क्या कहा गया है कि वैसा पर्सन्स जो बिना वैलिड डॉक्यूमेंट्स के भारत में आया हो, वैलिड डॉक्यूमेंट्स का मतलब विदाउट पासपोर्ट, ठीक है ना, बिना पासपोर्ट के भारत में रह रहा हो, पहला चीज। और दूसरा चीज कि उसका टेन्योर समाप्त होने के बावजूद, टेन्योर मतलब वीजा की अवधि समाप्त होने के बावजूद वह भारत में रह रहा हो, ये दोनों इलीगल माने जाएंगे, गैर कानूनी माने जाते हैं और उस स्थिति में पुलिस आपके खिलाफ, उनके खिलाफ एक्शन ले सकती है। और इन्हीं को हम लोग अप्रवासी मानते हैं, इमिग्रेंट कहा जाता है। और Citizenship एक्ट 1955 में क्लियर कट मेंशन है कि आपको किसी भी इमिग्रेंट को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपना सिटीजनशिप नहीं देगी, ठीक। और इस एक्ट के माध्यम से, Citizenship एक्ट अमेंडमेंट एक्ट 19 के माध्यम से सबसे पहले इस एक्ट में, Citizenship एक्ट 1955 में पहला अमेंडमेंट ये किया गया कि जो भी लोग 31 दिसंबर 2014 के पहले से इमिग्रेंट के तौर पर भारत में रह रहे हैं, अप्रवासी के तौर पर भारत में रह रहे हैं, उनको इमिग्रेंट अप्रवासी नहीं माना जाएगा। क्लियर? उनको अप्रवासी नहीं माना जाएगा। और इस अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको अपना, वो जिस डेट से भारत में रह रहे हैं, जिस भी डेट से भारत में रह रहे हैं, उस डेट से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उनको अपना नागरिक डिक्लेयर कर दी, नागरिक घोषित कर दी। क्लियर? कि हाँ भाई, ये कुछ लोग हैं आपको 2012 से रह रहे हैं, कुछ लोग 2014 से रह रहे हैं, 2000 माने जितने भी दिन से आप भारत में आए हैं उस डेट से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको अपनी सिटीजनशिप दे दी। क्लियर? अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जब उनको अपना नागरिक, नागरिक मान ली, तो इससे बेनिफिट्स इनको क्या हुआ इन देशों के रहने वाले इमिग्रेंट को? इससे बेनिफिट ये हुआ इन लोगों को जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए हुए जो माइनॉरिटीज के लोग हैं, उन देशों के माइनॉरिटीज के लोग हैं, ठीक, कौन कौन? हिंदू, बौद्ध, सिख, ईसाई और पारसी। इन लोगों के ऊपर पासपोर्ट नहीं रहने के कारण या वीजा का टेन्योर समाप्त हो जाने के बावजूद भारत में रहने पर जो पुलिस इनके खिलाफ एक्शन ली हुई थी, जो अलग-अलग माने थानों में अलग-अलग कोर्ट में इनके खिलाफ केस चल रहे थे, वे सारे केस क्या हो गए? समाप्त हो गए। अब इनके खिलाफ कोई भी पुलिस एक्शन नहीं लिया जाएगा, किसी भी कोर्ट में इनके खिलाफ कोई मामला नहीं चलेगा। अगर वे इसके खिलाफ माने वे इसके तहत जेल में बंद हैं तो उनको जेल से इमीडिएट रिहा किया जाएगा, क्योंकि इस अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको अपना नागरिक मानते हुए, ठीक, उनके खिलाफ जो भी मुकदमे चल रहे थे सबको एक तरह से समाप्त कर दिया गया। क्लियर?
जस्ट अभी आ रहे हैं। तो इस पहला अमेंडमेंट एक्ट क्या किया गया कि इनको इमिग्रेंट नहीं माना गया, ठीक, Citizenship एक्ट 1955 में संशोधन किया गया। और फिर दूसरा अमेंडमेंट किया गया, देखिए आप लोग हमेशा देंगे अमेंडमेंट इसमें किया गया Citizenship एक्ट 1955 में, तो पहला अमेंडमेंट क्या किया गया कि इनको इमिग्रेंट नहीं माना गया। और दूसरा जो अमेंडमेंट किया गया कि हम लोग देखे थे कि नेचुरलाइजेशन में देशीयकरण के तहत सिटीजनशिप को अगर आपको लेना है तो उसके लिए कम से कम 11 इयर्स भारत में रहना जरूरी है, ठीक है ना। 12 इयर्स लास्ट में 1 ईयर एक माने सक्सेशन के साथ लगातार रहना चाहिए, तो कम से कम 11 साल आपको भारत में रहना जरूरी है। क्लियर। इस ड्यूरेशन को ठीक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस एक्ट के माध्यम से घटाकर 6 साल कर दिया, 6 साल कर दिया। यानी ऐसा नहीं कि 31 दिसंबर जो व्यक्ति पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से 30 दिसंबर 2014 को आए हैं उनको इमीडिएट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नागरिकता दे देगी, दी है, ये भी नहीं हुआ है। बल्कि 31 दिसंबर 2014 के पहले इन देशों से आने वाले, ठीक, जो गैर इस्लामिक हैं, जो इन देशों के माइनॉरिटी जो हैं वो भारत में आए हुए हैं और कम से कम 6 साल से भारत में रह रहे हैं, 6 ईयर से भारत में कम से कम मिनिमम 6 सालों से भारत में रह रहे हैं, उन्हीं को नागरिकता दी जाएगी। ये नहीं हुआ कि 30 दिसंबर 2014 को जो भारत में आ गए या 1 दिसंबर 2014 को जो भारत में आ गए उनको इमीडिएट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने सिटीजनशिप दे दी हो, ठीक है ना। वैसे व्यक्ति को दी गई है जो 31 दिसंबर 2014 के पहले से भारत में आए हुए हैं और कितने दिनों से भारत में रह रहे हैं, कम से कम मिनिमम 6 इयर्स, कम से कम 6 सालों से भारत में रह रहे हैं, तो उन्हीं लोगों को इस एक्ट के माध्यम से सिटीजनशिप दी गई है। क्लियर, ठीक है ना। यहां पर कितने दिन मान लिया गया है रेसिडेंस, 6 इयर्स, यानी 6 साल से भारत में वो रह रहे हैं, तो उन्हीं इमिग्रेंट को भारत की नागरिकता दी जाएगी। क्लियर। दूसरा अमेंडमेंट किया गया और तीसरा अमेंडमेंट इसमें किया गया, तीसरा जो अमेंडमेंट किया गया, तीसरा जो अमेंडमेंट किया गया पासपोर्ट एक्ट, पासपोर्ट एक्ट 1920 और तीसरा में ए और बी में क्या किया गया, फॉरेनर्स एक्ट 1946।
इन दोनों एक्ट में अमेंडमेंट किया गया, इन दोनों एक्ट में अमेंडमेंट किया गया। पासपोर्ट एक्ट 1920, देखिए अंग्रेजों के समय का बनाया हुआ एक्ट है पासपोर्ट एक्ट और फॉरेनर एक्ट 1946 ब्रिटिश पार्लियामेंट के समय का बनाया हुआ है। पासपोर्ट एक्ट इस बात के जो प्रोविजंस करता है कि कोई भी विदेशी अगर भारत में आया है, भारत में रह रहा है, तो उसे अपने साथ हमेशा पासपोर्ट रखना नेसेसरी है। अगर कोई भी फॉरेनर्स अगर भारत में आया है और भारत में रह रहा है तो उसे अपने साथ पासपोर्ट रखना हमेशा नेसेसरी होता है। ठीक, अगर कोई फॉरेनर्स पासपोर्ट नहीं रख रहा है, बगैर पासपोर्ट के मिल रहा है, तो पुलिस उसको इमीडिएट अरेस्ट करेगी और जेल भेजेगी और उसके खिलाफ केस चलाएगी। पहला चीज पासपोर्ट एक्ट के तहत। और दूसरा फॉरेनर एक्ट 1946, इसका मतलब हो गया कि कोई भी फॉरेनर्स, ठीक, जितने दिनों के लिए उसको वीजा दी गई है, ठीक, जितने दिनों तक भारत में रहने की परमिशन दी गई है, उससे एक दिन भी अधिक भारत में नहीं रह सकता है। ठीक है ना। अगर मान लीजिए किसी फॉरेनर को आज ही तक भारत में रहने के लिए परमिशन दी गई है, 20 तक ही रहने के लिए परमिशन दी गई है, तो वह रात को 20, आज रात के 12 बजे तक ही भारत में रह सकता है। उसके बाद उसको पुलिस अरेस्ट करके जेल डाल सकती है। क्लियर ना? एक तरह से पासपोर्ट एक्ट या फॉरेनर्स एक्ट 1946 एक तरह से विदेशियों को, फॉरेनर्स को भारत में रहने के दरमियान उनको कंट्रोल करता है, उनको रेगुलेट करता है। दो चीज मामले में रेगुलेट करता है। पहला कि आपको हमेशा अपने साथ पासपोर्ट रखना नेसेसरी है, और दूसरा चीज कि जब तक आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने परमिशन दिया है, जब तक आपको वीजा में परमिशन दिया गया है, उसी टेन्योर तक ही आप भारत में रहेंगे। उससे एक दिन भी ज्यादा आप अगर भारत में रह रहे हैं तो आप हमारे लॉ को ब्रेकअप कर रहे हैं और इसके खिलाफ पुलिस एक्शन ले सकती है। तो तीसरा जो अमेंडमेंट किया गया है Citizenship एक्ट 1945 में, 1955 में यह किया गया पासपोर्ट एक्ट 1920 और फॉरेनर्स एक्ट 1946, क्योंकि पासपोर्ट एक्ट इन, इन, इन इमिग्रेंट को, इन अप्रवासियों को जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से हैं, उनको हमेशा अपने साथ पासपोर्ट रखने के लिए कंपेल करता है, बाध्य करता है। क्लियर? और दूसरा, पास फॉरेनर एक्ट हमेशा इन इमिग्रेंट को कहता है कि आप जितने दिनों के लिए भारत में आए हैं, आपका टेन्योर समाप्त हो गया है, तो आप अपने देश वापस चले जाएं।
ठीक, दूसरा चीज। और तीसरा चीज कि जो भी लोग आए हैं बिना वैलिड डॉक्यूमेंट के, पासपोर्ट के बगैर ऐसे ही इलीगल तरीके से भारत में आ गए हैं, ठीक, उनके खिलाफ भी पुलिस एक्शन ले सकती है, क्योंकि उनके पास कोई वैलिड डॉक्यूमेंट्स है नहीं, ठीक है ना, पासपोर्ट है नहीं, तो पुलिस उनके खिलाफ भी एक्शन ले सकती है और उनके खिलाफ कानूनी लीगल एक्शन ले सकती है, उनको जेल में डाल सकती है। इसी से इनको बचाने के लिए ही पासपोर्ट एक्ट और फॉरेनर्स एक्ट 1946 में अमेंडमेंट किया गया। क्लियर ना, समझ गए ना, केवल इनके लिए अमेंडमेंट किया गया है। तो इस प्रकार इस नागरिकता अधिनियम 1955 में तीन संशोधन किए गए। पहला क्या एक अमेंडमेंट किया गया कि जो भी लोग 31 दिसंबर 2014 के पहले पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से जो भी माइनॉरिटीज भारत में आए हुए हैं उनको इमिग्रेंट नहीं माना जाएगा, अप्रवासी नहीं माना जाएगा। क्लियर? क्यों नहीं माना जाएगा? क्लियर है, क्योंकि उनके खिलाफ जो भी कानूनी कार्रवाई की जा रही है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस एक्ट के माध्यम से क्या मान लिया कि उनको हम अपना नागरिक मान रहे हैं, सिटीजनशिप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दे दी। और कब से दी? जब से वे भारत में आए हुए हैं, भारत में रह रहे हैं, तब से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको अपना नागरिक मान लिया। तो स्वाभाविक सी बात है, जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको अपना नागरिक मान लिया है तो पुलिस द्वारा जो भी एक्शन लिया जा रहा था, अरे आप लोग इधर उधर खिड़की खोलता है तो क्यों आप लोग इधर उधर देख रहे हो भाई? स्मार्ट क्लास चल रही है, स्मार्ट बोर्ड भी लग गया, स्मार्ट कैमरा भी, आप लोग भी स्मार्ट, आपके सामने स्मार्ट टीचर भी है, तो मेरे प्रति कॉन्सेंट्रेट आप लोग हो। इधर उधर देखने से दुर्घटना भी घट सकती है, हो सकता है ना, है? और जस्ट मैंने अभी निर्भया कांड के एग्जाम्पल भी दिया हूँ, बहुत सख्त कानून भी बन गया है, है ना। किसी का कोई मूड अगर खराब हो और तुरंत कंप्लेन कर दिया, 112 नंबर या कितने पर डायल कर दिया तो तुरंत पुलिस केस बन जाएगा, है ना, समझ रहे हो ना। तो 31 दिसंबर 2014, तो यहां पर आपको हमेशा ध्यान रखना है कि इनको इमिग्रेंट नहीं मानने का मतलब माने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को सिटीजनशिप डिक्लेयर कर दी तो पुलिस इनके खिलाफ जो भी एक्शन ले, ले रही थी वह सारा एक्शन समाप्त हो गया। दूसरा, उनके रेसिडेंस को लेकर हुआ। पहले सिटीजनशिप के लिए, क्योंकि हमने देखा था कि एक्वाजिशन ऑफ सिटीजनशिप में जो भी फॉरेनर्स अगर भारत के सिटीजनशिप अगर लेना चाहता है तो उसे रजिस्ट्रेशन या नेचुरलाइजेशन के माध्यम से, ठीक, नेचुरलाइजेशन में क्या है 12 ईयर्स और एक साल सक्सेशन के साथ लगातार रहना जरूरी है। तो उस रेसिडेंसी को, रेसिडेंस पीरियड को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस एक्ट के माध्यम से निवास को क्या कर दिया, 6 साल कर दिया।
यानी कैसे लोग जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए हैं 31 दिसंबर 2014 के पहले से 6 साल पहले से भारत में आकर भारत में रह रहे हैं, ठीक है ना, 6 साल पहले से आकर भारत में रह रहे हैं और उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मर्सी के आधार पर हमेशा ये गुहार लगाई है कि आप हमें नागरिकता दीजिए, तो वैसे ही लोगों को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नागरिकता दी है। क्लियर ना? 6 साल पहले से, हाँ 6 साल बिल्कुल नहीं, 6 साल नहीं, 6 साल उस वो लगातार यहाँ भारत में रह रहे हैं और ऑब्वियस सी बात है वो कहीं वापस गए नहीं है, तो ये भारत में 6 साल से रह रहे हैं और वे मानवता के आधार, ह्यूमैनिटीज के आधार पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बार बार अपील कर रहे हैं कि आप हमें सिटीजनशिप दे दीजिए। क्लियर? तो दूसरा, हाँ जस्ट एक मिनट, दूसरा ये अमेंडमेंट किया गया और तीसरा इनको इमिग्रेंट की श्रेणी से हटाने के लिए पासपोर्ट एक्ट और फॉरेनर एक्ट दोनों में अमेंडमेंट करते हुए इनको माना गया कि ये जिस डेट से भारत में रह रहे हैं उसी डेट से हम इनको अपना सिटीजनशिप मान रहे हैं, हम अपनी नागरिकता दे रहे हैं, तो पुलिस इनके खिलाफ कोई भी एक्शंस नहीं लेगी। इनके खिलाफ जो भी लीगल माने ये चल रहा था, लीगल इनके खिलाफ एक्शन पुलिस के द्वारा लिया जा रहा था, वो सारे लीगल एक्शंस को समाप्त कर दिया गया। क्लियर? यही 3 अमेंडमेंट किए गए थे। हाँ क्या पूछ रहे थे? हाँ क्या बोले? हाँ आप हाँ बता रहे हैं। देखिए ये 25,000 जो लोग हैं, ठीक है ना, इस एक्ट का जब विरोध जबरदस्त होने लगा, क्लियर, जब इस एक्ट का विरोध जबरदस्त होने लगा तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक डाटा प्रस्तुत किया। क्लियर ना, हमारे होम मिनिस्टर ने लोकसभा में एक स्पीच देते हुए डाटा सीएए के बारे में एक एड्रेस किया लोकसभा को, और वहां पर एक डाटा प्रस्तुत किया कि भाई इस एक्ट के माध्यम से जैसा भारत में विरोध किया जा रहा है, जैसा इसको लेकर एक, अ, मिसकॉन्सेप्ट ये बना हुआ है कि यह जो एक्ट है नागरिकता कुछ स्पेशल कम्युनिटीज के खिलाफ यह भ्रम उत्पन्न किया जा रहा था कि यह एक्ट जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लागू कर देगी तो इस एक्ट के माध्यम से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपकी नागरिकता छीन लेगी, टेक ओवर कर लेगी और आपको भारत से निकालकर आपको दूसरे देश में भेज देगी। ऐसा भ्रम उत्पन्न किया जा रहा था। क्लियर? एक स्पेशल कम्युनिटीज के खिलाफ, ठीक, कुछ सिविल सोसाइटीज के द्वारा, कुछ एनजीओ के द्वारा उनके मन में यह भय उत्पन्न किया जा रहा था, उनके मन में यह डर पैदा किया जा रहा था कि जैसे सीएए लागू होगा तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपकी नागरिकता को टेक ओवर कर लेगी, छीन लेगी और आपको भारत से बाहर निकाल दिया जाएगा। क्लियर? इसी भ्रम को दूर करने के लिए होम मिनिस्टर ने लोकसभा में स्पीच दिया कि ऐसा डरने की कोई बात नहीं है, इस एक्ट के माध्यम से सिर्फ और सिर्फ 25,000 लोगों को ही सिटीजनशिप दी जा रही है।
केवल पच्चीस हजार लोग ऐसे हैं जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से, ठीक, भारत में आकर छह साल, छह साल से ज्यादा समय से भारत में आकर रह रहे हैं और उनके और वे बार-बार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ह्यूमैनिटीज के आधार पर गुहार लगा रहे हैं कि भाई आप हमारे बारे में सोचिए। केवल पच्चीस हजार लोग ही इस एक्ट के माध्यम से बेनिफिट्स उठा रहे हैं, क्योंकि यहां पर कंडीशन है कि छह साल पहले इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह से पहले से जो भारत में आए हुए हैं और कितने दिनों से भारत में रह रहे हैं, छह साल। ये नहीं होगा कि आपको जो तीस दिसंबर को आया है या दो दिसंबर को आया है या नवंबर दो हज़ार चौदह में आया है उसको इमीडिएट हम सिटीजनशिप दे दिए। क्लियर ना? जो छह साल, कम से कम छह साल से भारत में रह रहे हैं वैसे माइनॉरिटीज को इस एक्ट से बेनिफिट मिलेगा। और जो आफ्टर इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह के बाद भारत में आए हैं उनको सामान्य कानूनी प्रक्रिया का पालन करना पड़ेगा, चाहे वो किसी भी कम्युनिटीज के हों। समझ रहे हैं आप ना? इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह के बाद भी अगर इन देशों के ये माइनॉरिटीज अगर भारत में आ रहे हैं, भले ही वो रिलीजियस टॉर्चर की वजह से आ रहे हैं या किसी भी टॉर्चर की वजह से आ रहे हैं, तो उनको इस एक्ट से बेनिफिट्स नहीं मिलेगा, बल्कि उन्हें सामान्य कानूनी प्रक्रिया जो हमारी है, जो जनरल लीगल प्रोसीजर्स है, उस लीगल प्रोसीजर्स को फॉलो अप कर, करना पड़ेगा और उसके बाद उनको हम नागरिकता देंगे। और सामान्य जो जनरल लीगल प्रोसीजर्स क्या है, फॉरेनर्स के लिए दो ही ग्राउंड्स के आधार पर सिटीजनशिप दी जाती है। पहला रजिस्ट्रेशंस और दूसरा नेचुरलाइजेशंस, पंजीकरण और दूसरा देशीयकरण के आधार पर। क्लियर ना? तीन देशों के आने वाले वैसे माइनॉरिटीज भी अगर बाद में आ रहे हैं या छह साल का टेन्योर कंप्लीट नहीं हो रहा है तो उनको सामान्य कानूनी प्रक्रिया का पालन करना पड़ेगा, पहला चीज। और दूसरा चीज कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के मेजोरिटी पीपल भी, यानी मुस्लिम कम्युनिटीज भी अगर भारत में आना चाहती इन देशों के, ठीक, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के मुस्लिम कम्युनिटी भी यानी मेजोरिटी ऑफ पीपल भी अगर भारत में आकर भारत की सिटीजनशिप अगर चाहती हैं तो उन्हें भी सामान्य कानूनी प्रक्रिया का पालन करना होगा और उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उनको नागरिकता देगी। इसी भ्रम को दूर करने के लिए आ, होम मिनिस्टर ने कहा था कि इस एक्ट के माध्यम से केवल पच्चीस हजार लोगों को नागरिकता दी जाएगी, दी गई है, ठीक, दी जानी है। और गवर्नमेंट ने एक और डाटा पेश किया कि हम यहां पर जो एक भ्रम बनाया गया है भारत में, ठीक, डाउट क्लियर किया गया है कि यह जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है एक स्पेशल कम्युनिटीज के खिलाफ ही लेकर गवर्नमेंट आई है।
ठीक, एक विशेष धार्मिक समुदाय के खिलाफ यह एक्ट लेकर आई है। तो इसी भ्रम को दूर करने के लिए गवर्नमेंट ने कहा कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, यह जो एक्ट है यह नागरिकता देने की बात करता है, न कि नागरिकता टेक ओवर करने की बात करता है, नागरिकता छीनने की बात नहीं करता है, यह नागरिकता देने की बात करता है। और इसी के तहत हमने 2014 से लेकर 2014 से लेकर 2019 के बीच में हमने 519 लोगों को जो मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए हुए हैं लोग, 519 मुस्लिम व्यक्तियों को भी हमने अपनी नागरिकता दी है। वह सामान्य कानूनी प्रक्रिया का फॉलोअप किए हैं और उसके तहत हमने उनको भी नागरिकता दी है। तो ये किस आधार पर ये जो एक्ट है एक स्पेशल कम्युनिटीज के खिलाफ जा रहा है? क्लियर? एक डाटा उन्होंने प्रस्तुत किया था। क्यों डाटा प्रस्तुत किया था? क्योंकि हमारे सोसाइटी में कुछ सिविल सोसाइटीज के द्वारा या एनजीओ के द्वारा यह भ्रम उत्पन्न की जा रही थी कि यह जो एक्ट है एक स्पेशल कम्युनिटीज के खिलाफ गवर्नमेंट लेकर आई है और जैस, जिस दिन यह एक्ट लागू हो जाएगा वह इन लोगों को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नागरिकता वापस ले लेगी और सीधे भारत से भगा देगी, भारत से उनको निकाल देगी। इसी भ्रम को दूर करने के लिए गवर्नमेंट ने यह डाटा प्रस्तुत किया। क्लियर? क्लियर ना? तो देखिए ये Citizenship अमेंडमेंट एक्ट है, लेकिन इस यह एक्ट जो है ऐसा नहीं कि पूरे भारत में ऑल ओवर इंडिया में इक्वली ये लागू हो रहा है, ये भी नहीं है। समझ आप लोग ना? इस एक्ट, इस एक्ट में जब ये गवर्नमेंट ये एक्ट आया है 2019 में, तो इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी रखे गए हैं, कुछ अपवाद भी रखे गए हैं कि यह जो एक्ट है इन इन एरियाज में लागू नहीं होगा। क्लियर? तो उसके एक्सेप्शंस क्या क्या है, अपवाद क्या है? तो आप हमेशा ध्यान रखना है कि यह जो एक्ट है शेड्यूल 6 में आने वाले जो भी ट्राइबल्स एरिया हैं वहां पर यह एक्ट लागू नहीं होगा। शेड्यूल सिक्स, शेड्यूल 6 में आने वाले कौन-कौन स्टेट हैं? असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। वो भी नोट कर लीजिएगा। असम के कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स में, असम के कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स में हमेशा ध्यान के ये जो एक्ट है शेड्यूल 6 में आने वाले असम, मेघालय, त्रिपुरा और मेघला, मेघ, असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम में लागू नहीं होगा। हमेशा ध्यान, ध्यान रखना है कि यह जो एक्ट है Citizenship अमेंडमेंट एक्ट शेड्यूल 6 में आने वाले असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्य के वैसे एरिया जहां पर ट्राइबल्स रहते हैं।
यानी पूरे असम में नहीं, असम के उन एरिया में जहां पर ट्राइबल्स रहते हैं, जनजातीय लोग रहते हैं, उस एरिया में यह एक्ट लागू नहीं होगा। यानी शेड्यूल 6 के अंतर्गत आने वाले असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के वैसे एरिया जहां पर ट्राइबल्स रहते हैं, जनजातीय लोग रहते हैं, वहां पर यह एक्ट लागू नहीं होगा। तो ये एक्ट जो है असम, पूरे असम में लागू नहीं हो रहा है, ठीक है ना, बल्कि हमेशा ध्यान रखिएगा, अब पूरे अस-, कहने का मतलब हो गया कि असम के वैसे एरिया जहां पर ट्राइबल्स रहते हैं वहां पर यह एक्ट लागू नहीं है। मेघालय के वैसे एरिया जहां पर ट्राइबल्स रहते हैं वहां पर यह एक्ट लागू नहीं है। क्लियर ना? ये नहीं कि आप लोग ये कभी नहीं कहना है कि पूरे असम में यह लागू नहीं है, पूरे मेघालय में यह लागू नहीं है, बल्कि मेघालय या त्रिपुरा के वैसे एरिया जहां पर ट्राइबल्स रहते हैं, जनजातीय लोग रहते हैं, वहां पर यह एक्ट लागू नहीं है। तो असम के कौन से डिस्ट्रिक्ट में यह एक्ट लागू नहीं है? तो नोट कर लीजिए, कार्बी आंगलोंग, कार्बी आंगलोंग, कार्बी आंगलोंग। दूसरा लिखे मेघालय का गारो हिल्स, गारो खासिया जयंती आप लोग सुने होंगे, हैं? असम का कार्बी आंगलोंग है, असम के कार्बी आंगलोंग जो जिला है, एरिया जो है, वहां पर यह एक्ट लागू नहीं है। मेघालय लिखिएगा, मेघालय का गारो हिल्स, अरे गारो खास जयंतिया है ना, तो गारो हिल्स में यह लागू नहीं है। मिजोरम में लिखिएगा चकमा जिला, हाँ चकमा, चकमा। और त्रिपुरा का वैसा एरिया जहां, जहां जो ट्राइबल्स है, शेड्यूल्स एरिया है, त्रिपुरा का वह एरिया जो शेड्यूल्स एरिया है, जो ट्राइबल्स है, त्रिपुरा का वैसे एरिया जो ट्राइबल्स है, जो ट्राइबल्स है, ठीक है ना, जिसको शेड्यूल्स एरिया घोषित किया गया। तो पहला एक्सेप्शन ये हो गया, शेड्यूल 6 में के चार राज्यों में, चार राज्यों के किन किन एरिया में जहां पर ट्राइबल्स रहते हैं, जो उन स्टेट्स का शेड्यूल्स एरिया है जहां आदिवासी लोग रहते हैं, जनजातीय ट्राइबल्स लोग रहते हैं, उन एरियाज में यह सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट अप्लीकेबल नहीं है। क्या बोले? क्योंकि हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशंस में यह प्रोविजंस किया गया है कि जो भी शेड्यूल 6 या शेड्यूल 5 जो प्रोविजंस करता है कि जो भी ट्राइबल्स एरिया है, ठीक है ना, उस एरिया का एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है ना, कौन करेगा, उसको कौन कंट्रोल करेगा, यह राष्ट्रपति को राइट्स दिया गया है। उस पर कानून बनाने का राइट्स पार्लियामेंट को दिया गया, क्लियर ना। तो जहां भी ट्राइबल्स रहते हैं उस एरिया को शेड्यूल्स एरिया घोषित किया जाता है और किसी एरिया को शेड्यूल्स एरिया डिक्लेयर करने का राइट्स प्रेसिडेंट को है।
और उस एरिया को कैसे रेगुलेट किया जाएगा, किस प्रकार रेगुलेट किया जाएगा, इसको लेकर कानून बनाने का राइट्स पार्लियामेंट को है। क्लियर ना? तो ऑब्वियस सी बात है, चूंकि जो भी शेड्यूल्स एरिया हैं, जो भी शेड्यूल्स एरिया हैं या ट्राइबल्स जहां रहते हैं, वहां अभी तक डेवलपमेंट नहीं पहुंचा है। वे अपनी कल्चरल आइडेंटिटी को अभी भी वे मेंटेन करना चाहते हैं, ठीक है ना। वे सोसाइटी के मेन स्ट्रीम में अभी भी नहीं जुड़ी हुई है, वे अपने ट्रेडिशंस को अभी भी फॉलो अप करना चाहती हैं। इसलिए जो भी ट्राइबल्स है जंगलों वगैरह में, फॉरेस्ट वगैरह में रहते हैं, जहां डेंस फॉरेस्ट है, तो उनके कल्चर को प्रोटेक्ट करने को लेकर ही, ठीक है ना, उनकी कल्चरल आइडेंटिटी को कंजर्व करने को लेकर ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन किया गया कि जहां भी शेड्यूल्स, जहां भी ट्राइबल्स रहेंगे उस एरिया को राष्ट्रपति शेड्यूल्स एरिया डिक्लेयर करेंगे, ठीक है ना। और वहां पर जहां जो भी एरिया शेड्यूल्स एरिया होगा वहां पर आम आदमी का जाना प्रतिबंधित होगा। क्लियर ना? ये क्लियर हो गया। शेड्यूल 6 के 4 राज्यों में जहां भी ट्राइबल्स हैं तो वहां लागू नहीं होगा। और दूसरा आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, ये पहला एक्सेप्शन हो गया, और दूसरा Bengal eastern, Bengal eastern frontier, frontier regulation act 1873 के तहत आईएलपी इनर लाइन परमिट एरिया में यह एक्ट लागू नहीं होगा। जस्ट भी समझा रहा हूं, Bengal eastern frontier regulation act 1873, Bengal eastern frontier regulation act 1873 के तहत आईएलपी के एरिया में, इनर लाइन परमिट वाले एरिया में यह एक्ट लागू नहीं होगा। Bengal eastern frontier regulation act 1873 के तहत आने वाले ILP inner line permit, inner line permit इस एरिया में रहने वाले, माने इस एरिया में भी, आईएलपी वाले एरिया में भी जहां इनर लाइन परमिट लागू है वहां पर यह एक्ट लागू नहीं होगा, ठीक है ना। इनर लाइन परमिट का provisions Bengal eastern frontier regulation act 1873 के माध्यम से किया गया है। और आईएलपी में कौन-कौन से स्टेट आते हैं नोट कर लीजिएगा। अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड एंड मणिपुर।
मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, मतलब अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड एंड मणिपुर। क्लियर ना? पहले आईएलपी के अंतर्गत केवल तीन स्टेट थे, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड। पहले तीन ही स्टेट थे आईएलपी के तहत, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम एंड नागालैंड। बाद में मणिपुर को, बाद में हम ध्यान रखना आप लोग, मणिपुर को 10 जनवरी 2020 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने गजट के माध्यम से मणिपुर को आईएलपी में शामिल किया 10 जनवरी 2020 को, ठीक है ना, इनर लाइन परमिट एरिया में शामिल किया मणिपुर को। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 10 जनवरी 2020 को, ठीक, आईएल मैंने अपने गजट के माध्यम से मणिपुर को आईएलपी में शामिल किया, इनर लाइन परमिट में। यानी गजट मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने गजट में एक नोटिफिकेशन इशू करके मणिपुर को आईएलपी के दायरे में शामिल किया। कब शामिल किया? 10 जनवरी 2020। और यही वो डेट है 10 जनवरी 2020 जहां पर पूरे भारत में सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू किया गया है, इसी डेट को। यह भी आपको प्री के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कि सीएए भारत में कब से लागू है, तो 10 जनवरी 2020। कब से लागू है? 10 जनवरी 2020 से। क्लियर, क्लियर ना? तो अब आप बताओ कि ये जो एक्सेप्शंस है ये सीएए का, तो आप हमेशा ध्यान रखना है कि पहला एक्सेप्शंस क्या है कि जो भी शेड्यूल 6 हैं, ठीक, शेड्यूल 6 के अंतर्गत आने वाले जो भी स्टेट्स हैं उन स्टेट्स के वैसे एरिया जहां पर ट्राइबल्स रहते हैं या उस स्टेट के वैसे एरिया जो शेड्यूल्स एरिया है, शेड्यूल्स एरिया है, वहां पर सीएए लागू नहीं होगा। क्लियर ना? तो ऐसा नहीं कि असम में, पूरे असम में लागू नहीं होगा, बल्कि असम के वैसा एरिया जो जहां पर ट्राइबल्स रहते हैं वहां पर सीएए लागू नहीं होगा। ऐसा नहीं कि पूरे मेघालय में यह लागू नहीं होगा, बल्कि वैसा एरिया मेघालय का जहां पर ट्राइबल्स रहते हैं या शेड्यूल्स जो एरिया है वहां पर सीएए लागू नहीं होगा। अब प्लस दूसरा, Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 के माध्यम से इनर लाइन परमिट ठीक, इसके अंतर्गत आने वाले चार राज्यों अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, इन चार राज्यों में माने सीएए लागू नहीं होगा। तो हम कह सकते हैं कि नॉर्थ ईस्ट के मैक्सिमम एरिया में सीएए लागू नहीं होगा। क्लियर ना? अब देखो आप लोग Bengal eastern frontier regulation act क्या है, मैं इस वक्त आपको चूंकि डिटेल नहीं बता रहा हूं, डिटेल के लिए कल या परसों जो भी टाइम मिलेगा तो बताऊंगा, क्योंकि लंबा ये टॉपिक है। Bengal eastern frontier regulation act, यहाँ पर Bengal eastern frontier regulation act 1873 में ब्रिटिश पार्लियामेंट ने इस एक्ट को अप्रूव किया था। क्लियर? 1873 में ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा ये लाया गया था। क्यों लेकर आया गया था? इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण यह है कि हम लोग जानते हैं कि आपको 1858 के माध्यम से 1857 में मिलिट्री रिवोल्ट हुआ था, सैन्य विद्रोह हुआ था। क्लियर? उसके पहले तक भारत पर किसका शासन था? ईस्ट इंडिया कंपनी का। और वो रिवोल्ट को जब समाप्त कर दिया गया तो government of India act, Bharat Parishad अधिनियम उन्नीस सौ अठारह सौ अंठावन के माध्यम से, 1858 के माध्यम से भारत पर किसका कंट्रोल हो गया? ब्रिटिश क्राउन, महारानी के कंट्रोल हो गया। तो हमारे यहाँ महारानी जो थी, ब्रिटिश जो क्राउन थी, वह 1858 से लेकर 1947 तक भारत पर गवर्न की, यानी भारत पर उनका कंट्रोलिंग पावर कब से स्थापित हो गया? 1858 से, 1858 से। उसके पहले तक भारत पर ईस्ट इंडिया कंपनी शासन कर रही थी।
अब आप लोग ये भी जानते हो कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी का फॉर्मेशन हुआ था, ठीक, उसका एक ही मोटो था आपको ट्रेड या कॉमर्स, व्यापार करना। और केवल ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का ही गठन नहीं हुआ था, बल्कि पुर्तगालियों का भी हुआ था, डचेज भी किए थे, उनकी भी जो कंपनियां थी वह भी भारत में आकर ट्रेड कर रही थी, व्यापार कर रही थी, ठीक है ना। ट्रेड और कॉमर्स वह भी व्यापार भारत में कर रही थी। क्लियर? जो भी डचेज की थी, जो भी फ्रांसीसियों की थी, जो भी पुर्तगालियों की थी, उनकी भी जो कमर्शियल कंपनी थी, जिसको ईस्ट माने ईस्ट इंडिया कंपनी शायद कहा जाता है, वे भी भारत में व्यापार कर रही थी, बिजनेस कर रही थी। अब जब पूरे भारत पर ब्रिटिश क्राउन का कब्जा हो गया तो उस समय पूरा जो नॉर्थ ईस्ट का एरिया था, असम और जो भी था, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, ये सारा जो था बंगाल का हिस्सा था, सारा बंगाल का हिस्सा था। क्लियर ना? सारा बंगाल का हिस्सा था। और ये ऐसे एरिया थे, असम और का जो एरिया था, नॉर्थ ईस्ट का एरिया, यहां से जो बिजनेस होता, व्यापार होता था, इसी को आप लोग जानते हो कि प्राचीन एंशिएंट हिस्ट्री में सिल्क मार्ग कहा जाता है, सिल्क रूट, जहां से चाइना को मसाला, हाथी के दांत वगैरह, कपड़े वगैरह भारत से विदेशों में जाते थे, चीन उनको व्यापार के लिए जाते थे। क्लियर? तो इस एरिया में जो नॉर्थ ईस्ट का एरिया था, असम वगैरह जो एरिया था, जो पहले बंगाल का एरिया था, मैं ये बात कर रहा हूं आपको 1860-70 की बात मैं बोल रहा हूं, ठीक। पूरा नॉर्थ ईस्ट आपको बंगाल का पार्ट था और डेंस फॉरेस्ट था यहां पर, घनघोर घना एकदम जंगल था। और इसी एरिया से जो भी कंपनियां थी, ठीक, चाहे फ्रांसीसी थी, चाहे पुर्तगाली थी, चाहे कोई भी, इनफैक्ट भारतीय जो उस समय के आपको प्रिंसली स्टेट के जो भी राजा या नवाब थे, वो लोग भी व्यापार करते थे, बिजनेस करते थे, इसी रूट के माध्यम से किया करते थे, ठीक है ना, जिसको हम लोग सिल्क रूट कहते हैं। और इस रूट के माध्यम से बेसिकली जो व्यापार होता था, बिजनेस करते थे लोग, वे मसालों की करते थे, क्लियर, हाथी दांत के किया करते थे, सिल्क के कपड़े वगैरह के किया करते थे, क्लियर ना। तो ऐसे ये लोग व्यापार वहां पर किया करते थे और इससे उनको बहुत ज्यादा प्रॉफिट हुआ करता था, बहुत ज्यादा उनको बेनिफिट हुआ करता था। अब चूंकि भारत पर ब्रिटिश क्राउन का डायरेक्ट कंट्रोलिंग पावर्स हो गया, क्लियर, कंट्रोलिंग पावर तो ब्रिटिश क्राउन का हो गया, लेकिन कुछ ऐसे भी एरियाज थे जिस पर ईस्ट इंडिया कंपनी, बोले सॉरी, दूसरे दूसरे देशों की कंपनियां भी भारत पर कंट्रोल की हुई थी, भारतीय एरिया पर, टेरिटोरीज पर कंट्रोल की थी। और उनका वो भी जो कंपनी आई थी जो अलग अलग देशों की, उनका भी एक ही मोटो था, ट्रेड या कॉमर्स करना, व्यापार या बिजनेस करना। क्लियर यहां पर? तो वैसी स्थिति में वे भी इसी रूट का यूज किया करते थे, ठीक है ना।
इसी रूट का, असम वाले रूट से ही वे व्यापार किया करते थे, चीन से या तिब्बत से या अन्य देशों को। क्लियर यहाँ पर? अब वैसी स्थिति में क्राउन के इंटरेस्ट को कंजर्व करने को लेकर, ब्रिटिश महारानी के हितों को संरक्षित करने को लेकर, ठीक है ना, ब्रिटिश पार्लियामेंट ने एक एक्ट पारित किया जिसको हम लोग क्या कहते हैं, Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873। उस एक्ट के माध्यम से चूंकि इस पूरा एरिया पर ब्रिटिश क्राउन का अधिकार था और महारानी के कमर्शियल इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए, commercial interest not a political interest, महारानी के व्यापारिक हितों को ध्यान में रखते हुए इस एक्ट के माध्यम से, ठीक, इस एक्ट के माध्यम से भारतीय एरिया में एक लाइन खींचा गया। क्लियर ना? लाइन खींचा गया और इसी लाइन को इनर लाइन परमिट कहा जाता है। मतलब कि ये भारत, ये बाकी एरिया हो गया और यहां से आपको नॉर्थ ईस्ट का एरिया का एरिया शुरू हो जा रहा है, असम, असम आपका मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, ये सब, क्योंकि ये सारा चीज पहले बंगाल का था। आप इस लाइन के पहले तक आइए, व्यापार की ये कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर ना? इस एक्ट के माध्यम से यह लाइन खींच दिया गया और इस लाइन की विशेषता यह थी कि आप इस लाइन के इधर तक तो ठीक है, आप आ जा सकते हैं, व्यापार कोई भी एक्टिविटीज कर सकते हैं, लेकिन इस लाइन के उस तरफ आपको जाने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट से या ब्रिटिश अधिकारी से आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, चाहे कोई पर्सन हो। ठीक है ना? इस लाइन के बाद इस तरफ जाने के लिए इस आपको ब्रिटिश गवर्नमेंट से, ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन से आपको परमिशन लेना पड़ेगा। बगैर परमिशन के आप जाएंगे तो ब्रिटिश गवर्नमेंट आपके खिलाफ सख्त इस एक्शन ले सकती है, सीधे आपको जेल में डाल सकती है, फांसी चढ़ा सकती है, कोई भी टॉर्चर कर सकती है। इसी को इनर लाइन परमिट कहा जाता है। यानी इस लाइन में, इस लाइन के उस तरफ जहां पर ये ले, जहां पर ये रेखा खींच दी गई है, ठीक है ना, इस लाइन के उस तरफ केवल और केवल वही ऑफिसर्स या वही लोग उस एरिया में जा सकते हैं विदाउट परमिशंस, जो ब्रिटिश क्राउन के अंडर, जो ब्रिटिश क्राउन का रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के जो रिप्रेजेंटेटिव ऑफिसर्स हैं, क्लियर ना, जो ब्रिटिश क्राउन को रिप्रेजेंट करने वाले जो ऑफिसर्स हैं वही विदाउट परमिशंस इस एरिया के अंदर जा सकते हैं, ठीक है ना। यानी ब्रिटिश प्रशासन के वे अधिकारी जो डायरेक्ट ब्रिटिश प्रशासन से जुड़े हुए हैं वही लोग बिना परमिशन के उस एरिया में जा सकते हैं, ठीक है ना।
बाकी कोई भी इंडियंस हो, भारतीय हो या कोई भी विदेशी हो, ठीक है ना, आपको इस लाइन के उस तरफ जाने के पहले आपको ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन से परमिशन लेना पड़ेगा। इसी को इनर लाइन परमिट कहा जाता है। क्लियर? अरे क्लियर ना? इनर लाइन परमिट क्लियर हो गया? यहां तक आप आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है भाई, लेकिन इसके बाद जाने के लिए आपको ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन से परमिशन लेना पड़ता है, लेना पड़ेगा उस समय के लिए। और ये पूरा जो हो गया आपका नॉर्थ, समझ लो कि आप लोग के जो इनर लाइन परमिट खींचा गया है वह एक तरह से जैसे नॉर्थ ईस्ट का एरिया शुरू हो जाता है, क्योंकि डेंस फॉरेस्ट्री आपको घना जंगल वहीं से शुरू होता है और वही रूट हो जाता है सिल्क रूट, जहां से पहले से भी व्यापार होता था, बिजनेस होता था। क्लियर ना? आप लोग एंशिएंट हिस्ट्री में पढ़े होंगे, हाथी दांत, मलमल, कपड़े, मसाले, ठीक है ना, ड्राई फ्रूट्स वगैरह का सारा चीज यहीं से होता था व्यापार। क्लियर ना? तो महारानी के कमर्शियल इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए ही दूसरे भारतीयों के साथ साथ अन्य कंपनियों को इस रूट में जाने से, इस एरिया में जाने से रोक दिया गया कि अब आप बिना ब्रिटिश गवर्नमेंट के परमिशन के इस एरिया में आप क्रॉस नहीं कर सकते हो, इस एरिया में आप नहीं जा सकते हो। अगर बिना परमिशन के आप जाओगे तो ब्रिटिश गवर्नमेंट आपके खिलाफ लीगल एक्शन लेगी। क्लियर? यही आईएलपी कहलाता है। तो पहले आईएलपी के अंदर पूरा नॉर्थ ईस्ट का एरिया शामिल था, ठीक, और आफ्टर इंडिपेंडेंट जैसे मिला अभी भी आईएलपी को रखा गया है। अभी भी आप अरुणाचल प्रदेश जाओगे, नागालैंड, ना, मिजोरम जाओगे, नागालैंड जाओगे तो आपको गवर्नमेंट से परमिशन लेना पड़ेगा। वहां पर आपको चेक पोस्ट बना हुआ है, आप उस एरिया में अभी भी आप जाएंगे तो आपको गवर्नमेंट से पहले ऑनलाइन परमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है ना, ऑनलाइन परमिशन लेना पड़ेगा, या वहीं पर चेक पोस्ट पर जाकर आप या तो पहले से ऑनलाइन परमिशन ले लो, या वहां पर जाकर चेक पोस्ट बनी हुई है वहां पर जाकर आप गवर्नमेंट से परमिशन लो, वहां के एडमिनिस्ट्रेशन से परमिशन लो, और फिर जब एडमिनिस्ट्रेशन परमिशन दे देगी या ऑनलाइन परमिशन आपको मिल जाएगा तभी आप अरुणाचल प्रदेश में एंट्री कर सकते हैं। क्लियर ना? या नाग, जस्ट वन मिनट, नागालैंड या मिजोरम में भी अभी भी वही चीज अपनाया गया है, समझ आप लोग ना? बगैर परमिशन के अरुणाचल प्रदेश या इन सब एरिया में आप नहीं जा सकते हो। अभी भी आईएलपी है। पहले आईएलपी के अंदर केवल तीन राज्य थे, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड। अब इसमें मणिपुर को भी ऐड कर दिया गया है कि मणिपुर में अगर जाना है, अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश बहुत प्यारा स्टेट है, सिक्किम भी बहुत प्यारा स्टेट है। अरुणाचल प्रदेश में अगर जाना होगा आपको तो वहां पर गवर्नमेंट से परमिशन लेनी होगी, अरुणाचल गवर्नमेंट से, या वहां पर जैसे बाउंड्री एरिया शुरू हो रहा है, टेरिटोरी शुरू हो रहा है अरुणाचल प्रदेश का, वहां पर चेक पोस्ट बना होगा और वहां पर आपको एडमिनिस्ट्रेशन के लोग होते हैं, वहीं पर आप चाहोगे तो परमिशन ले सकते हो। और एडमिनिस्ट्रेशन या गवर्नमेंट जितने दिन की आपको परमिशन दी है उतने ही दिन आप अरुणाचल प्रदेश में रुक सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद अगर आप लोग रुकोगे तो फिर वहां की प्रशासन आपके खिलाफ एक्शन ले सकती है, क्लियर ना। तो ये आईएलपी वाले, देखिए मैं आईएलपी के बारे में डिटेल आपको नहीं बता रहा हूं, ठीक है ना, बिल्कुल ही आपको समराइज जो मैं बता रहा हूं। कभी टाइम मिलेगा तो Bengal eastern frontier regulation act को लेकर और भी डिटेल से करूंगा, कैसे परमिशन मिलता है, शॉर्ट ड्यूरेशन परमिशन मिलता है, लॉन्ग ड्यूरेशन परमिशन मिलता है, कितने दिनों के लिए मिलता है, वह सारा चीज मैं बाद में कभी डिस्कस करूंगा, क्लियर ना। तो आईएलपी समझ गया, Bengal eastern frontier regulation act. हाँ, क्या क्वेश्चन पूछ रहे थे जाइए यहाँ तक। हाँ नहीं, वहां पर उसके लिए स्पेशल परमिट, स्पेशल परमिट वहां लेना पड़ता है, क्लियर ना। तो आईएलपी का मतलब ये हो गया। और पूरे आईएलपी जो भी एरिया है चार स्टेट्स, वहां पर आपको सीएए लागू नहीं है, नहीं नहीं केवल स्टेट्स, यूनियन टेरिटरी में कहीं भी नहीं, क्लियर ना। तो आईएलपी क्लियर हो गया। तो Citizenship अमेंडमेंट एक्ट आपको यहां भी आईएलपी वाले एरिया में भी लागू नहीं है। आईएलपी मतलब हमेशा ध्यान के इनर लाइन परमिट, ठीक है ना। यानी अगर जहां पर गवर्नमेंट बंगाल माने उसमें ब्रिटिश पार्लियामेंट जो लाइन खींचा है उस लाइन के आप उस तरफ क्रॉस नहीं कर सकते। उसको क्रॉस करने के पहले आपको लोकल एडमिनिस्ट्रेशन से परमिशन लेना पड़ेगा। विदाउट परमिशन आप क्रॉस किए तो सीधे आपके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है, क्लियर ना। यही आईएलपी कहलाता है। तो ये हमारा Citizenship अमेंडमेंट एक्ट है। अब देखिए Citizenship अमेंडमेंट एक्ट का क्रिटिक होता है कि भाई यह कानून जो है इमिग्रेंट में, ठीक, अप्रवासियों में भी इसके क्रिटिक में कहा जाता है कि यह इमिग्रेंट में भी रिलीजन के आधार पर डिफरेंसेज पैदा करता है, धर्म के आधार पर भी यह भेदभाव उत्पन्न करता है, जबकि भारत एक सेकुलर स्टेट है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, क्लियर।
तो हमेशा ध्यान के गवर्नमेंट का ये जवाब रहा है कि हम बिल्कुल गवर्नमेंट माने भारत एक सेकुलर स्टेट है, लेकिन हम यूएनओ के ह्यूमन राइट डिक्लेरेशन से बंधे हुए हैं। तो वैसी स्थिति में हमारी यह रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती, बनती है कि हमारी टेरिटोरीज के केवल भीतर ही नहीं बल्कि हमारी टेरिटोरीज के बाहर भी कहीं भी अगर ह्यूमन राइट्स का वायलेशन होता है तो हम न्यूट्रल नहीं रह सकते हैं। हमें कोई ना कोई एक्टिव स्टेप लेना पड़ेगा और इसी एक्टिव स्टेप के तहत हमने वैसे लोगों को जो वहां पर टॉर्चर की वजह से, चाहे वो रिलीजियस टॉर्चर हो या सोशल टॉर्चर हो या इकोनॉमिक टॉर्चर हो या पॉलिटिकल टॉर्चर हो, वो टॉर्चर से घबरा कर भारत में क्या किए हुए हैं, शरणार्थी के रूप में रह रहे हैं, इमिग्रेंट के रूप में रह रहे हैं और ह्यूमैनिटीज के आधार पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अपील किया है तो उस आधार पर हम उनको अपनी सिटीजनशिप दी है। और समय समय पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने समय समय पर अन्य कम्युनिटीज को भी रिली अपनी नागरिकता दी है। कभी आपको पीवी नरसिम्हा राव की सरकार ने तमिलों को नागरिकता दी है, सिटीजनशिप दिया है। श्रीलंका से जो भी तमिल माइग्रेट कर कर भारत आए थे उनको भी सिटीजनशिप दी गई है। और इसी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में अमेंडमेंट करते हुए तो समय समय पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किसी न किसी कम्युनिटीज को सिटीजनशिप देने के लिए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में अमेंडमेंट करती रही है। कुछ लोग बोलते हैं कि यह राइट टू इक्वलिटी का वायलेशन है, ठीक, समानता का अधिकार का वायलेशन है, ठीक। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन राइट टू इक्वलिटी का प्रोविजंस करता है आर्टिकल 14 के माध्यम से, यानी पहला फंडामेंटल राइट्स और आर्टिकल की बात करें तो आर्टिकल 14 के माध्यम से राइट टू इक्वलिटी की बात की गई है, लेकिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन वहां भी पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन की बात करता है। यह पूरी तरह से राइट टू इक्वलिटी एब्सोल्यूट नहीं है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमेशा ध्यान रखना है कि फंडामेंटल राइट्स अगर बात किया जाए, चूंकि आर्टिकल 14 जो फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड है, तो हमारा जो फंडामेंटल राइट्स है हमेशा आप ध्यान रखना है यह अमेरिका की तरह ठीक एब्सोल्यूट नहीं है, निरपेक्ष नहीं है, बल्कि हमारा जो फंडामेंटल राइट्स है वह रिलेटिव्स है। रिलेटिव्स है, रिलेटिव्स का मतलब हो गया कि यह सापेक्षवत है। हमारे इस फंडामेंटल राइट्स पर कुछ कंडीशंस के आधार पर, कुछ सिचुएशंस के आधार पर हम अपने फंडामेंटल राइट्स के ऊपर कंट्रोल किए हुए हैं, उनके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगाए हुए हैं। कुछ ग्राउंड्स के आधार पर हम अपने फंडामेंटल राइट्स पर, मौलिक अधिकार पर क्या लगाए हैं, रिस्ट्रिक्शंस लगाए हैं।
जैसे अगर बात किया जाए तो आप हमेशा देखें राइट टू इक्वलिटी की अगर बात होती है तो भाई राइट टू इक्वलिटी के तहत या गवर्नमेंट को या स्टेट को इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि हमारी जो स्टेट है वो अपने नागरिकों के बीच किसी भी ग्राउंड्स के आधार पर, न तो रिलीजन के आधार पर, न कास्ट के आधार पर, ठीक, न जेंडर के आधार पर, न प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर, किसी भी आधार पर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी, किसी भी आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, किसी भी आधार पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। लेकिन यहीं पर एक तरफ आर्टिकल 15, आर्टिकल 16 सीधे कहता है कि जेंडर, कास्ट किसी के आधार पर, रिलीजन के आधार पर डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा। लेकिन फिर गवर्नमेंट कास्ट के आधार पर रिजर्वेशन भी देती है, कास्ट के आधार पर रिजर्वेशन मिलता है ओबीसी को, एसटी एससी को। तो फिर ये क्यों हो रहा है? यहां भी तो राइट टू इक्वलिटी का वायलेशन हो रहा है, यहां भी राइट टू इक्वलिटी का वायलेशन हो रहा है कि भाई हमारा कॉन्स्टिट्यूशन सीधे सीधे मेंशन करता है कि कास्ट के आधार पर स्टेट जो है अपने सिटीजन्स के बीच कोई डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी, जाति के आधार पर राज्य जो है हमारे नागरिकों के बीच कोई भेदभाव नहीं करेगा। क्लियर? जाति के आधार पर कोई भेदभाव नहीं। तो फिर गवर्नमेंट, हमारी जो स्टेट्स है, हमारी जो सरकार है, फिर कास्ट के आधार पर रिजर्वेशन क्यों देती है? नहीं मिलना चाहिए। हाँ राइट, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन है। तो गवर्नमेंट भी यहां पर जो रिजर्वेशन, यहां पर इनको जो सिटीजनशिप दी है वह भी इसी डिस्क्रिमिनेशन के तहत दी है, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन के तहत। क्योंकि ये लोग जिस देश से आए हुए हैं वह देश इस्लामिक देश है, वहां पर मुस्लिम कम्युनिटीज मेजोरिटी में है और ये अपने देश में बहुसंख्यक कम्युनिटीज के द्वारा, यानी मुस्लिम कम्युनिटीज के द्वारा वहां पर टॉर्चर किए गए और उस टॉर्चर से परेशान होकर अपने लाइफ को सेव करने को लेकर ये भारत में माइग्रेंट किए, इमिग्रेंट किए, ठीक है ना। अगर वे वहां पर रहते तो हो सकता है कि उनकी लाइफ को खतरा हो, अपने लाइफ को बचाने को लेकर वे भारत में इमिग्रेंट किए, ठीक है ना। और हमेशा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मर्सी, माने हमेशा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से यह एक माने ह्यूमैनिटीज के आधार पर अपील करते रहे कि हमें आप, आप सिटीजनशिप दे दो। और इसी ह्यूमैनिटीज के आधार पर, चूंकि हम यूएनओ के ह्यूमन राइट डिक्लेरेशन से बंधे हुए हैं, तो इसी आधार पर हमने इनको भी सिटीजनशिप दिया है।
क्लियर? तो ये Citizenship अमेंडमेंट एक्ट है और हमेशा ध्यान रखिए कि इस पर कंट्रोवर्शियल टॉपिक हो गया, विवादित हो सकता है कि मेंस आप जब लिखने जाएं, ठीक, कॉपी किसी ऐसे पर्सन के पास मिल जाए जो सीएए का अगेंस्ट विरोधी हो, नंबर कटने की संभावना है। तो अपना ओपिनियन कभी भी नहीं देना है। जब भी ऐसा कंट्रोवर्सी टॉपिक आ जाए, चूंकि as a civil servant aspirant के तौर पर हमें गवर्नमेंट के एज ए गवर्नमेंट सर्वेंट हम बनने जा रहे हैं, तो हमें गवर्नमेंट की पॉलिसी जो भी है उस पॉलिसी को फॉलो अप करना है, इंप्लीमेंट करवाना होगा। तो as a civil servant aspirant के तौर पर हमें गवर्नमेंट की जो भी पॉलिसीज होगी हमें केवल न्यूट्रल होकर उस पॉलिसीज के बारे में जानना है। बायसनेस के आधार पर हमें यह नहीं देखना है कि नहीं अपने फीलिंग्स उसमें ऐड हमें नहीं करना है। जो भी पॉलिसीज है उसके फैक्ट एंड फिगर क्या है वही हमें देना है। अपने तरफ से कोई ओपिनियन या सुझाव गवर्नमेंट को नहीं देना है। कभी भी आप लोग मेंस जब लिखने, लिखेंगे तो अपने ओपिनियन देने का प्रयास नहीं करेंगे, क्लियर ना, क्योंकि आपकी जो भी ओपिनियन होगी वह बायस्ड होगी, क्लियर ना। तो हमेशा जब भी ऐसे कंट्रोवर्शियल टॉपिक है तो कंक्लूजन बिल्कुल ही सुप्रीम कोर्ट के हवाले से देना है। सारा चीज गेंद किसके पाले में डाल देना है, सुप्रीम कोर्ट, ठीक है ना। बस फैक्ट एंड फिगर लिखते हुए सुप्रीम कोर्ट के पाले में। अभी सुप्रीम कोर्ट ने माने इस पर अभी कंसिडर कर रही है सीएए को लेकर, ठीक है ना। आगे चलकर सुप्रीम कोर्ट का जो भी नजरिया होगा वह गवर्नमेंट को मान्य होगा, समझ गए ना। तो ये Citizenship अमेंडमेंट एक्ट हो, हो गया, कोई डाउट नहीं ना। मैं क्या दिया हुआ है हमने, नागरिकता नहीं दिया फुली नागरिक, इस, इस कारण की जो भी तिब्बती आए हुए हैं अपनी आइडेंटिटी को कंजर्व करने के लिए आए हुए हैं और उन्होंने अपनी भारत की नागरिकता लेने से भी मना किया है। वे हमेशा अपने तिब्बत वापस जाना चाहते हैं और हमेशा ये डिमांड करते रहे हैं कि चीन जो तिब्बत पर जबरदस्ती कब्जा किया, किया गया है उसको मुक्त कराया जाए। अभी भी वे लोग जो धर्मशाला में तिब्बत दलाई लामा के लीडरशिप में रह रहे हैं, अभी भी तिब्बत को एक इंडिपेंडेंट कंट्री के रूप में मानते हैं, ठीक है ना। हमने उनको एज ए ह्यूमैनिटीज के आधार पर उनको अपने यहाँ शरण दिया है, क्योंकि ये देश जो हमारे पड़ोस में है और ये इस्लामिक देश है, ठीक है ना। और वहां पर जो भी रहने वाले गैर इस्लामिक लोगों के ऊपर यहाँ के मेजोरिटी के द्वारा टॉर्चर किया जाता रहा है। और चूंकि भारत एक सटा हुआ देश है तो वहां से वे भाग कर आखिर आएंगे कहां पर।
नहीं तो वो, वो तो फिर इंट्रूडर हो जाएंगे, घुसपैठिए हो जाएंगे, घुसपैठिए होंगे। शरणार्थी और घुसपैठिए में, इमिग्रेंट और इंट्रूडर में, घुसपैठिए में अंतर होता है। जो जस्ट आपको बांग्लादेश में आए हुए हैं, जस्ट मैं अभी चर्चा कर रहे हैं, ये इतना क्लियर ना? क्या बोले? इलीगल इमिग्रेंट हो गए, इमिग्रेंट हो गए, क्लियर ना? यहां तक क्लियर ना? कोई डाउट? पीछे? अरे तो आगे क्यों नहीं बैठते हो भाई? पिछले क्लास में तो पीछे हमेशा बैठा करते थे, सबसे लास्ट में बैठे हो। हाँ, कल से आगे बैठा करना, कोई डाउट नहीं ना? क्लियर सब कुछ? अब ये NRC, national register of citizens, समझ में नहीं आया? लिखना एक बार, नहीं तो कल मैं लिखवा दूंगा, ठीक है ना? अगर नहीं हो पाएगा तो कल मैं लिखवा दूंगा, क्लियर ना? नहीं हो तो मैं कल लिखवा दूंगा, क्लियर? हाँ तो मैं अब ट्राई करना है, कल मैं लिखवाऊंगा, लिखवा दूंगा। पहले ये वाला टॉपिक आज खत्म कर देते हैं। तो एनआरसी क्या होता है, आखिर असम में क्यों विरोध किया जा रहा है, असम में इसको क्यों विरोध किया जा रहा है, सीएए का क्यों विरोध किया जा रहा है, एनआरसी, एनआरसी का मतलब क्या हो जाता है, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स।
यानी हर कंट्री जो भी डेवलप कंट्री है, हमेशा आप लोग ध्यान रखना है, जो भी डेवलप कंट्री है, हर कंट्री अपने नागरिकों का एक रजिस्टर तैयार करती है। हर कंट्री अपने नागरिकों का, अपने सिटीजन का एक बायोडाटा तैयार रखती है, ठीक, चाहे वो किसी भी रूप में हो, डिजिटल मोड में हो, चाहे किसी भी रूप में, जिसमें उनके यहाँ जो भी लीगली जो सिटीजन्स उनके हैं, जो भी लीगल तरीके से जो नागरिक उनके हैं, उन नागरिकों का पूरा डिटेल मेंशन रहता है, पूरा डिटेल मेंशन रहता है। उसी को हम लोग नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स कहते हैं। क्लियर ना? हर यूरोपियन देश में यह प्रोविजन है। हर जो विकसित देश हैं अपने नागरिकों का एक फुल डिटेल सब कुछ, यानी कैसे नागरिकों का जो लीगल सिटीजन्स हैं, क्लियर ना, उनका फुल डिटेल रखती है। उनका एड्रेस, उनका नाम क्या है, उनकी एज क्या है, उनकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, उन कहाँ रहते हैं, ब्लड ग्रुप क्या है, जो भी हमारा आधार में जो ये है सारा चीज वो मेंशन रहता है, क्या उनके पास प्रॉपर्टीज है, सब कुछ जो भी डेवलप कंट्री है। भारत में भी पहली बार 1951 में एनआरसी तैयार किया गया था, जब आफ्टर इंडिपेंडेंट पहली बार जब भारत की पॉपुलेशन इंडेक्स आई थी 1951 में, तो उस समय भी एनआरसी तैयार किया गया था 1951 में। क्लियर समझ आप लोग ना? अब यहां पर मुद्दा यह है कि जैसे आफ्टर इंडिपेंडेंट यानी स्वतंत्रता के पश्चात जब डिवीजन भारत का पाकिस्तान का डिवीजन हो गया, तो बहुत सारे लोग, ठीक, जो असम वगैरह के जो लोग थे, पहले जो असम वगैरह का जो एरिया था, बहुत सारे लोग आपको उसमें का जो एरिया था पूर्वी पाकिस्तान से जुड़ा हुआ था। पूर्वी पाकिस्तान मतलब बांग्लादेश, बांग्लादेश से जुड़ा हुआ था। तो जब डिवीजन हो गया तो बहुत सारे लोग बांग्लादेश में चले तो गए, पूर्वी पाकिस्तान में चले तो गए, लेकिन उनकी जमीन जायदाद वगैरह, ठीक है ना, चाय के बागान वगैरह, जो भी उनके प्रॉपर्टीज थे, जो भी उनके बिजनेस थे, वह असम वगैरह के एरिया में ही छूट गए, ठीक है ना। तो शुरुआती दौर पर गवर्नमेंट इतना जोर नहीं देती थी, इतना ज्यादा उस पर कॉन्शियस नहीं हुई। नतीजा हुआ कि वो लोग भले बांग्लादेश में चले गए, पूर्वी पाकिस्तान में चले गए, लेकिन खेती करने के लिए, काम करने के लिए वो हमेशा बॉर्डर क्रॉस कर कर असम वगैरह में आते जाते रहे। क्लियर ना? एक्चुअली ये विवाद की शुरुआत उस समय से हुई जब अंग्रेज भारत पर शासन कर रहे थे।
उन्होंने क्या किया कि बिहार, यूपी या आपको बंगाल के कुछ लेबर्स को चाय के बागान में काम करवाने को लेकर वे असम और उधर के एरिया में लेके गए लेबर के तौर पर, ठीक है ना। बिहार, यूपी या बंगाल के मजदूरों को वे लोग चाय के बागान में काम करवाने के लिए असम और के एरिया में लेके गए। और जब वे लोग उनको लेके गए तो उन्होंने उनको इस बात को प्रमोट किया कि भाई आप यहीं पर रुक जाओ, यहीं पर परमानेंटली सेटल हो जाओ और आपके रोजगार के लिए, एम्प्लॉयमेंट के लिए हम आपको जमीन भी देंगे। आप चाय के बागान में काम करना और बाकी समय जो मिलेगा अपने लिए खेती भी करना आप। क्लियर? तो वैसे लोगों को उन्होंने वहां पर असम या कुछ एरिया में जमीन वगैरह भी दे दिया। क्लियर ना? तो जब आफ्टर इंडिपेंडेंट जब हुआ, जब स्वतंत्रता मिली, तो जो असम के मूल नागरिक थे उन्होंने उसी समय इनका विरोध किया था। यानी जो बिहार, बंगाल और यूपी से जो लोग मजदूर गए हुए थे, जिनको अंग्रेजों ने चाय के बागान में काम करने के लिए गए थे और साथ साथ उनको कुछ जमीन का टुकड़ा भी दे दिया था कि आप यहीं पर खेती वगैरह करो, चाय के बागान में काम करने के बाद जो भी आपका रेस्ट टाइम बच रहा है आप वहां पर अपने लिए खेती वगैरह करो। तो आफ्टर इंडिपेंडेंट असम के जो मेन ओरिजिन के लोग थे, जो असम के मूल नागरिक थे, उन्होंने इसका उसी समय से 1950 में विरोध करना शुरू कर दिया था। क्लियर? उसके बाद जब माने डिवीजन जब देश का हो गया तो बहुत सारे लोग बांग्लादेश चले गए, पूर्वी पाकिस्तान चले गए, लेकिन उनकी जमीन, चाय की बागान और सब असम और के एरिया में छूट गई थी। तो वे लोग वहां से बांग्लादेश से आकर यहां पर खेती और किया करते थे, अपने चाय के बागानों को देखा करते थे, तो उनका यहां पर आना जाना हमेशा लगा रहता था। तो उसी स्थिति में यह पहला जो एनआरसी जो आया था कि भाई आखिर बांग्ला कौन हमारे नागरिक हैं और कौन हमारे नागरिक नहीं हैं, इसको आइडेंटिफिकेशन करने को लेकर ही 1951 में पहला एनआरसी आया था। कौन हमारा अपना नागरिक है और कौन पाकिस्तानी है, कौन बांग्लादेशी है, इसका आइडेंटिफिकेशन करने को लेकर ही पहला जो एनआरसी आया था वह 1951 में आया था। क्लियर? क्लियर नहीं अपने? और यह समस्या धीरे धीरे और भी बढ़ते गई। शुरुआती दौर पर गवर्नमेंट पे उतना ध्यान नहीं दी और शुरुआती दौर में काफी कम लोग यहां पर आते आ जा रहे थे, लेकिन जैसे 1971 का वार हुआ, 71 का जब युद्ध हुआ तो आप लोग जानते हो कि युद्ध के पहले ठीक बहुत सारे बांग्लादेशी जो हैं वह क्या कर गए, माइग्रेंट कर कर भारत आ गए थे। और उसमें भी कहां पर वो लोग आए थे, असम और नॉर्थ ईस्ट के एरिया में। क्योंकि युद्ध के पहले की परिस्थितियां अगर देखा जाए तो पूर्वी पाकिस्तान की अगर बात किया जाए तो आप लोग इंटरनेशनल रिलेशन में पढ़े हुए होंगे या उस समय के सिचुएशन में पढ़े होंगे, तो पाकिस्तान के जो उस समय की कंडीशंस थी, उस समय शेख मुजीबुर रहमान साहब पूर्वी पाकिस्तान में मेजोरिटी के साथ जीते हुए थे। उन्हें मुक्ति वाहिनी तो बाद में बनी थी। शेख मुजीबुर साहब की जो पार्टी थी बांग्लादेश नेशनलिस्ट अवामी लीग करके थी, क्या नाम था मैं भूल रहा हूं। तो बांग शेख मुजीबुर साहब की पार्टी जो है फुल मेजोरिटी में आई थी। कायदे से जो पावर्स है मुजीबुर साहब को दे देना चाहिए, ठीक। लेकिन उसमें बांग्ला पाकिस्तान के जो प्रधानमंत्री थे आपको जुल्फिकार अली भुट्टो साहब थे, ठीक है ना। भुट्टो साहब थे, बेनजीर भुट्टो के फादर थे, और अभी के जो विदेश मंत्री हैं उनके नाना जी, क्लियर। तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट शेख मुजीबुर साहब को सत्ता हैंड ओवर नहीं की, ठीक है ना, शपथ वगैरह कुछ भी नहीं दिलाया गया। और शुरू से ही जब से डिवीजन हुआ था पाकिस्तान भारत का, तो पाकिस्तान दो भागों में था, पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान। आज का जो पाकिस्तान है वो पश्चिमी पाकिस्तान है और आज का जो बांग्लादेश है पूर्वी पाकिस्तान। हमेशा कंट्रोलिंग पावर्स पश्चिमी पाकिस्तान के पास रहा। जो भी एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेशन के बड़े बड़े ऑफिसर थे या जो भी हेड ऑफ द नेशन या वो भी जो भी होता था, हमेशा पश्चिमी पाकिस्तान से इलेक्टेड होते थे। पश्चिमी पाकिस्तान के द्वारा पूर्वी पाकिस्तान के लोगों के द्वारा डबल स्टैंडर्ड का बिहेव किया जाता रहा, क्लियर ना, दोयम दर्जे का व्यवहार, चाहे वो गवर्नमेंट जॉब में हो या कोई भी स्कीम को लागू करने को लेकर या किसी भी मामले पर, पश्चिमी पाकिस्तान के द्वारा पूर्वी पाकिस्तान का केवल और केवल एक्सप्लॉयटेशन किया जाता रहा, उनके रिसोर्सेज को लेकर, उनके मिनरल्स को लेकर, हर मामले में। और जब 71 के वा ये में इलेक्शन में, 70 के इलेक्शन में जब शेख मुजीबुर साहब फुल मेजोरिटी से आए, तो पश्चिमी पाकिस्तान के सरकार के द्वारा, यानी उस समय पाकिस्तानी सरकार के द्वारा उनको सत्ता हैंड ओवर नहीं की गई, क्लियर। उल्टे उनके इलेक्शन को इनवैलिड घोषित कर दिया गया और फिर उनको जेल में डाल दिया गया, मुजीबुर साहब को जेल में डाल दिया गया, नजरबंद कर दिया गया। इससे पाकिस्तान के जो पूर्वी पाकिस्तान की जो पब्लिक थी वह एक तरह से रिवोल्ट कर दी।
पश्चिमी पाकिस्तान के खिलाफ एक तरह से विद्रोह शुरू कर दिया। क्लियर ना? विद्रोह शुरू कर दी। और इस विद्रोह को जब पब्लिक रोड पर आ गई, यानी पाकिस्तानी, पश्चिमी पाकिस्तान की सरकार के खिलाफ पूर्वी पाकिस्तान के लोग जब रोड पर आ गए और खुलेआम रिवोल्ट करना शुरू कर दिए, तो वैसी स्थिति में आप लोग हमेशा ध्यान रखना है, तब पश्चिमी पाकिस्तान ने अपनी फौज को पूर्वी पाकिस्तान में उतारा। क्लियर ना? पश्चिमी पाकिस्तान ने अपनी फौज को पूर्वी पाकिस्तान में उतारा। और जैसे पाकिस्तानी फौज, चूंकि शुरू से ही उनके खिलाफ माने डबल स्टैंडर्ड का बिहेव किया जाता रहा पश्चिमी पाकिस्तान के द्वारा, तो यहां भी जब पाकिस्तानी फौज पूर्वी पाकिस्तान में उतरी तो यहां पर वहां के नागरिकों के ऊपर जबरदस्त टॉर्चर किया जाता रहा। ठीक है ना, जबरदस्त टॉर्चर किया जाता रहा। इनफैक्ट वहां की महिलाओं, बच्चियों के साथ माने गलत बिहेव करने के साथ, रेप के साथ उनका मर्डर किया जाता रहा और खुलेआम लोगों को मार, मारा जाने लगा। ठीक, तो बहुत सारे लोग अपनी लाइफ को बचाने को लेकर, ठीक है ना, बहुत सारे लोग अपनी लाइफ को बचाने को लेकर, ठीक, पूर्वी पाकिस्तान से भागकर भारत में आना शुरू किए। शुरू में यह माइग्रेंट जो था वह काफी कम था, ठीक, लेकिन बाद की स्थिति में यह माइग्रेंट पर डे लाख के करीब होने लगी, पर डे लाखों लोग भारत आने लगे। तो शुरुआती दौर में हमने चूंकि UN declaration of human rights हम लोग बंधे हुए थे, तो जो भी हमारे यहाँ माइग्रेंट आ रहे हैं, जो भी हमारे यहाँ शरणार्थी उस समय आ रहे थे लोग, ये लोग शरणार्थी के तौर पर आ रहे थे। हमेशा ध्यान रखिए 1971 में ये लोग शरणार्थी के तौर पर भारत में आ रहे थे अपने लाइफ को बचाने को लेकर। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने चूंकि यूएनओ से जुड़े होने के कारण, ह्यूमन राइट्स डिक्लेरेशन में साइन करने के कारण, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो भी शरणार्थी आए उन सबके लिए खाने पीने रहने की व्यवस्था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने की। सबके लिए मेडिसिन से लेकर हर चीज के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, इंदिरा गांधी की सरकार ने सबके लिए प्रोवाइड किया। लेकिन हमारी भी अपनी लिमिटेशंस है। क्लियर ना? एक मूवी आई थी, आप लोग देखे होंगे, अतिथि तुम कब जाओगे। क्लियर? बिल्कुल ट्रू स्टोरी दिखा रहा है। क्लियर ना? तो यहां भी वही चीज था कि आखिर हम उनको कब तक हम उनको सेवा सत्कार करते रहेंगे। ठीक, हमारी परंपरा भी वसुधैव कुटुंबकम, क्लियर, अतिथि देवो भव हम लोग मान्यता देते हैं। तो हमने अतिथि, उनको अतिथि की तरफ, भगवान की तरफ माना, उनको सब कुछ की सुविधा देते रही। लेकिन हमारी भी लिमिटेशंस है। 1971 का भारत आज का 2022 का भारत नहीं था। हमारी भी अपनी रिसोर्सेज जो लिमिट थी। अब इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट के लिए यह चीज जो था बहुत ही मुश्किल हो रहा था। अब मुद्दा यह है कि इसको कैसे कंट्रोल किया जाए।
कैसे कंट्रोल किया जाए, क्योंकि पाकिस्तान हम पर अटैक नहीं कर रहा है, ये भाई वह अपने लोगों के ऊपर टॉर्चर कर रहा है और उनके लोग अपने लाइफ को बचाने के लिए शरणार्थी के तौर पर भारत में आए हुए हैं। और यूएनओ के मेंबर होने के कारण हर यूएनओ के मेंबर देश को यह रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो भी शरणार्थी आपके यहाँ आ रहा है उसके रहने पीने से लेकर हर चीज की व्यवस्था आपको करनी है, हर देश को करनी है। क्लियर? भारत भी इससे पीछा नहीं रहा, लेकिन हम, लेकिन जब आउट ऑफ कंट्रोल सिचुएशन होने लगा तो इंदिरा गांधी ने क्या किया कि वहां के कुछ लोगों के बीच अपनी आईबी रॉ के माध्यम से घुसपैठ बनाया लोगों के बीच और एक मैसेज दिया कि आप लोग पाकिस्तानी आर्मी का विद्रोह करें, विरोध आप लोग करना शुरू करें। क्लियर? पाकिस्तानी आर्मी का आप लोग विरोध करना शुरू करें और आप हमारे लिए वो पाकिस्तानी आर्मी का मूवमेंट कहां पर हो रहा है, कैसे हो रहा है, किस प्रकार हो रहा है, उनके पास कितने आर्म्स हैं, क्या-क्या उनके पास टूल्स हैं, वो सब जानकारी आप हमें दें। और उसी को जो पाकिस्तानी, जो पूर्वी पाकिस्तान के लोग थे उसी को मुक्ति वाहिनी के रूप में कहा जाता है। ठीक है ना? ये लोग पूर्वी पाकिस्तान के ही लोग थे जो हमारे प्रधानमंत्री के माने डिप्लोमेटिक ये का नती-, नतीजा था, रॉ एवं आईबी की मदद से उन लोगों को तैयार किया गया कि आप पाकिस्तानी मूवमेंट का एक एक एक्टिविटीज का आप हमें रिपोर्ट दें। क्लियर? एक एक एक्टिविटीज, पाकिस्तानी फौज कहाँ जा रही है, कैसे जा रही है, कितने उसके पास ट्रूप्स हैं, कितने उसके पास आर्म्स हैं, कितने उसमें आदमी हैं, क्या उसका पोजीशन है, आप एक एक चीज का इंफॉर्मेशन दीजिए। और वहां के लोगों के विरुद्ध, वहां के लोगों के अंदर जो लोग रह रहे हैं वहां भी पाकिस्तानी फौज के खिलाफ एक माहौल तैयार कीजिए और उनको ये आश्वासन दीजिए कि आपके साथ भारत खड़ा है। क्लियर? तो जब इंदिरा गांधी ने ऐसा कर दिया और उनको लगा कि नहीं हमारा एक इंफॉर्मेशन जो है आउट, माने क्या बोलते हैं, फीडबैक जो अच्छा मिल रहा है, वहां से जो भी हमें इंफॉर्मेशन आ रही है बिल्कुल सटीक इंफॉर्मेशन आ रहा है, तब और सिचुएशन जो आउट ऑफ कंट्रोल होने लगा, पर डे लाख लोग से अधिक आने लगे, हमारी भी रिसोर्सेज थी, हमारी रिसोर्सेज भी अब कम पड़ने लगे थे। तब वैसी स्थिति में इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट ने अपनी फौज को पूर्वी पाकिस्तान में भेजा। ठीक है ना, पूर्वी पाकिस्तान में भेजा कि आप जाइए, पाकिस्तानी फौज जो वहां के लोगों के ऊपर टॉर्चर कर रही है उस टॉर्चर को रोकिए, क्योंकि अगर भारत अगर ये स्टेप नहीं उठाता तो संभावना ये थी कि पूरा पूर्वी पाकिस्तान हमारे यहां आ जाता। क्लियर? तो उस स्थिति से बचने के लिए इंदिरा गांधी की, इंदिरा गांधी गवर्नमेंट ने अपनी फौज को, भारतीय फौज को पूर्वी पाकिस्तान में उतारा। तो देखिए इंदिरा गांधी वर्ल्ड की ऐसी पहली प्राइम मिनिस्टर होंगी जो दूसरे देश में जाकर उसकी जमीन पर लड़ाई की और उसको दो भाग में डिवाइड किया।
ठीक। तो पाकिस्तान ने हमारे 1971 का जो वार था, पाकिस्तान ने हम पर अटैक नहीं किया था, बल्कि हमारी फौज उनके लैंड पर गई और वहां पर हम उनके खिलाफ युद्ध किए। जब हमारी फौज वहां पर एंट्री चली गई तब तो पाकिस्तान ने अटैक किया था। हमारी फौज वहां जाने के बाद ये किया था। हमारी मजबूरी हो गई थी कि हम उसको कैसे माइग्रेंट को रोकें, यह हमारी मजबूरी थी। और उसके बाद जब वहां पर हमारे ये, ये युद्ध समाप्त हो गया, ठीक, बांग्लादेश पाकिस्तान का दो डिवीजन हो गया, ठीक, और नया पूर्वी पाकिस्तान को क्या कहा गया, बांग्लादेश। और सबसे पहले बांग्लादेश को मान्यता देने वाला कोई अगर स्टेट था तो वह भारत था, ठीक। और जब युद्ध समाप्त हो गया तो बहुत सारे माइग्रेंट जो थे, बहुत सारे जो शरणार्थी जो भारत आए हुए थे, इनमें से बहुत सारे लोग वापस चले गए, बहुत सारे लोग वापस चले गए। लेकिन फिर भी एक ऐसी डाटा है कि लाख के आसपास करीब लोग रुक गए थे, क्लियर ना। बहुत सारे करीब दसियों लाख से ऊपर लोग आए हुए थे, तो बहुत सारे लोग चले गए थे, लेकिन उसमें से भी बहुत स-, कुछ लोग रुक गए। और ये जो कुछ लोग का डाटा है करीब लाख के आसपास है, क्लियर। तो ये लोग भारत में ही रुक गए, वापस बांग्लादेश नहीं गए। उसके बाद भी युद्ध समाप्त होने के बाद भी बांग्लादेश से इन घुसपैठियों के इंट्रूडर्स का, इन घुसपैठियों का आना जाना कम नहीं हुआ, इन घुसपैठियों का आना जाना कम नहीं हुआ। ये अपने बेटर लाइफ की तलाश में, अपने बेहतर भविष्य की तलाश में ये भारत में हमेशा आते रहे। हमेशा घुसपैठी और शरणार्थी में अंतर हो जाता है। शरणार्थी जो होते हैं अपने लाइफ को बचाने को लेकर, अपने लाइफ के सिक्योरिटी को लेकर, लाइफ को सेव करने को लेकर यह दूसरे देश में जाते हैं। और जो घुसपैठिए होते हैं, इंट्रूडर्स जो होते हैं, वे अपने बेटर फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए, अपने बेहतर, बेहतर भविष्य की तलाश में वे दूसरे देश में जाते हैं। उनके ऊपर लाइफ के ऊपर कोई खतरा नहीं होता है, ठीक है ना, उनके लाइफ के ऊपर कोई खतरा नहीं होता है। वो बेटर फ्यूचर की तलाश में कि भाई हम इस जगह जाएंगे, हमें बेटर जॉब मिलेगा, अच्छी नौकरी मिलेगी, हमारा लिविंग ऑफ द स्टैंडर्ड अच्छा होगा, तो बेटर फ्यूचर की तलाश में लोग आते हैं। यही लोग घुसपैठिए कहलाते हैं। युद्ध समाप्त होने के बावजूद इन घुसपैठिए जो थे बांग्लादेश में, अपने बेटर फ्यूचर की तलाश में ये भारत में दिन प्रतिदिन आना शुरू कर दिए, क्लियर ना। और स्थिति ये होती गई कि 1971 के वार में कुछ लोग तो रुक ही गए थे और बाद में चलकर और भी लोग धीरे-धीरे आना शुरू किए, और जब ये लोग आना शुरू किए तो उस स्थिति में इन लोगों ने पहले तो एज ए बिल्कुल ही मैंने शरणार्थी के तौर पर रह रहे, लेकिन बाद में चलकर इन्होंने धीरे धीरे जो असम के मूल लोग थे, जो मेन असमी लोग थे, उनके ट्रेडिशनल बिजनेस के ऊपर, जो उनका पर, परंपरागत व्यवसाय था उसके ऊपर, उनके लैंड्स के ऊपर, उनके जमीन के ऊपर, उनके मकानों के ऊपर धीरे धीरे उन्होंने कब्जा जमाना शुरू कर दिया। ठीक, उनके ऊपर धीरे धीरे कब्जा जमाना शुरू कर दिया। और तो वैसी स्थिति में जो असम के मूल नागरिक थे उनके सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो गई रोजगार की, अनएम्प्लॉयमेंट। ये लोग बेरोजगार होने लगे। एम्प्लॉयमेंट उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती बन गई, क्योंकि उनका जो परंपरागत बिजनेस था, जो ट्रेडिशनल बिजनेस था, उस पर भी ये बांग्लादेशी कब्जा जमा चुके थे। उनके खेतों पर ये कब्जा जमा चुके थे, उनके मकान, जमीन जायदाद पर ये कब्जा जमाने लगे। नतीजा हुआ कि असम के कुछ ऐसा एरिया था जहां की डेमोग्राफी अचानक परिवर्तन हो गई, डेमोग्राफी परिवर्तित हो गई। ठीक, जो बांग्लादेशी घुसपैठिए जिस एरिया में माइनॉरिटीज में थे, बहुत कम संख्या में थे, आज उस एरिया में ये बहुसंख्यक हो गए, मेजोरिटी में आ गए, और जो असम के मूल नागरिक थे वह माइनॉरिटीज हो गए, अल्पसंख्यक हो गए। ठीक, अब आप समझ लो कि डेमोग्राफी चेंज होने का मतलब कि ये लोग जो असम के मूल लोग थे, इनके ऊपर ये लोग टॉर्चर करना शुरू कर दिए, जबरदस्ती इनके ऊपर जमीन जायदाद पर कब्जा जमाना ये लोग शुरू कर दिए। तो असम के जो मेन नागरिक थे उनके सामने एम्प्लॉयमेंट की समस्या उत्पन्न हुई कि क्या किया जाए, क्योंकि उनका जो परंपरागत व्यवसाय था उस पर ये लोग कब्जा जमा लिए थे। तो जो असम के मेन नागरिक थे, मूल निवासी थे, उन्होंने इसका विरोध करना शुरू किया, उसका इन्होंने विरोध करना शुरू किया। और यह विरोध सबसे पहले 1978-79 में all Assam student union, AASU, all Assam student union ने, यानी असम के जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने इसका विरोध करना शुरू किया। ठीक, ऑल असम स्टूडेंट यूनियन के उसमें आपको मैंने स्टूडेंट यूनियन के साथ डिप्टी चेयरमैन या क्या थे, प्रफुल्ल कुमार महंता, जो असम के मुख्यमंत्री भी थे। ये इनके लीडरशिप में आसू और प्लस एक पॉलिटिकल पार्टी थी अगप, असम गण परिषद, एजीपी, असम गण परिषद पॉलिटिकल पार्टी है असम गण परिषद। तो आसू और अगप ने इन बांग्लादेशी घुसपैठिए के खिलाफ एक माहौल बनाना शुरू किया।
क्लियर ना? इन बांग्लादेशी घुसपैठियों के खिलाफ एक माहौल बनाना इन्होंने शुरू किया, एक मूवमेंट इनके खिलाफ शुरू किया गया और यह एक मूवमेंट चला है कि सारे जो बांग्लादेशी जो भारत में आए हुए हैं, ठीक, इन सबको वापस भेजा जाए। और इनकी मेन डिमांड थी 1950 के बाद जो भी घुसपैठी हैं, चाहे वो किसी भी रिलीजन के हों, किसी भी कास्ट के हों, सबको वापस भेजा जाए। अगर वे बांग्लादेश के हैं तो उनको बांग्लादेश वापस भेजा जाए, अगर वे बिहार, यूपी या बंगाल से हैं तो उनको इन राज्यों में वापस भेजा जाए, सबको वापस भेजा जाए। इसको लेकर ये मूवमेंट चलाने लगे और धीरे-धीरे ये होने लगा कि इनका मूवमेंट जो था और भी तेज होने लगा। ठीक, मूवमेंट की शुरुआत कब हुई? 78, 79 से। और गवर्नमेंट इनके ऊपर जब कोई एक्शन नहीं ले, ले रही थी, न तो लोकल असम गवर्नमेंट और न ही सेंट्रल गवर्नमेंट जब इन, इनके खिलाफ, घुसपैठियों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले रही थी, तो पहली बार उन्होंने 1983 में विधानसभा का चुनाव हुआ था। असम में क्या हुआ? 1983 में लेजिस्लेटिव असेंबली का चुनाव हुआ। 1983 में असम में विधानसभा का चुनाव हुआ। तो आप समझ लीजिए कि आ-, आसू और अगप ने असमी लोगों से यह आह्वान किया था कि आप इस चुनाव में वोट नहीं कर-, डालेंगे, आप इस चुनाव में वोटिंग नहीं करेंगे। क्लियर ना? Assam all Assam student union plus अगप ने वहां के लोगों से यह रिक्वेस्ट किया कि आप विधानसभा के चुनाव में आप वोटिंग नहीं करेंगे। नतीजा हुआ कि असम की मैक्सिमम पॉपुलेशंस इस चुनाव का बाइकाट की। समझ गए ना? अस, ये असम के जो विधानसभा के जो चुनाव हुआ था तो मैक्सिमम पब्लिक ने समझ लिए कि चुनाव का बाइकाट किया, चुनाव का बहिष्कार किया। क्लियर? लोगों ने वोट में पार्टिसिपेट नहीं किया। और फिर उसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में एमपी का जब इलेक्शन हुआ था, उन्नीस सौ चौरासी या उन्नीस सौ पचासी में एमपी का जब इलेक्शन हुआ था, तो आप समझो कि एमपी के यानी असम में जो एमपी का चुनाव हुआ था तो चौदह कॉन्स्टिट्यूएंसीज, चौदह पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज में वोट नहीं डाला गया।
चौदह पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज में असमी लोगों ने बाइकाट किया और वहां पर वोटिंग नहीं हुआ। चौदह पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी, आप समझ सकते हो कि चौदह संसदीय क्षेत्र में वोटिंग नहीं की गई। तो आप समझ सकते हो कि इसको लेकर असम के जो नागरिक हैं इसको लेकर कितना सेंसिटिव थे, सेंसिटिव थे और अभी भी कितना सेंसिटिव है। चौदह पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज में एक भी वोट नहीं पड़ा, समझ रहे आप लोग ना। और इसके बाद जब ये हो गया तो चौरासी के बाद एमपी के इलेक्शन के बाद असम में जबरदस्त वायलेंस हुई, जबरदस्त हिंसा हुई, जबरदस्त, जहां पर असमी लोग जो मेजोरिटी में थे उन लोगों ने घुसपैठिए के ऊपर, बांग्लादेशी घुसपैठिए के ऊपर अटैक किया, उनके ऊपर टॉर्चर किया। और जहां पर वे लोग मजबूत थे, मेजोरिटी में थे, उन्होंने असम के मूल लोगों के ऊपर टॉर्चर किया। क्लियर? जब जबरदस्त वायलेंस हुआ, जबरदस्त वायलेंस हुआ, उसके बाद सेंटर के स्तर पर राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने। क्लियर? राजीव गांधी प्राइम मिनिस्टर बने। और फिर पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त, चलिए इधर, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचासी को सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार और प्लस आसू और प्लस अगप, अगप एजीपी में एक तरह से क्या हुआ, समझौता हुआ, एग्रीमेंट हुआ। बेसिकली जो एग्रीमेंट था भारत सरकार और असम, ऑल असम स्टूडेंट यूनियन के बीच ही यह एग्रीमेंट हुआ था। लेकिन पॉलिटिकल पार्टी भी थी अगप, वह भी समर्थन सपोर्ट कर रही थी। इनके बीच एक प्रकार से राजीव गांधी की गवर्नमेंट और इनके बीच 15 अगस्त उन्नीस सौ पचासी को एग्रीमेंट हुआ और इस एग्रीमेंट को ही असम एग्रीमेंट के नाम से जानते हैं। क्या एग्रीमेंट को जानते हैं? असम एग्रीमेंट, असम समझौता। क्लियर ना? इस एग्रीमेंट को क्या कहा जाता है? असम एग्रीमेंट। किसके किसके बीच हुआ था? राजीव गांधी की सरकार, राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे और ऑल असम स्टूडेंट यूनियन के बीच। क्लियर?
उसमें ऑल असम स्टूडेंट यूनियन की जो मांग थी कि भाई जो भी 1950 के बाद आए हैं, चाहे वो किसी भी कम्युनिटीज के हों, किसी भी रिलीजन के हों, उनको भारत से बाहर निकाला जाए। अगर वे बांग्लादेश से आए हैं तो उनको बांग्ला भारत से बाहर किया जाए, या वे किसी भी कास्ट से आए हों, चाहे वो बिहार से आए हों, बंगाल से आए हों या यूपी से आए हों, किसी भी रीजन, रीजन से आए हैं, उनको उनके रीजन में वापस किया जाए। उनकी मेन डिमांड यही थी। क्लियर? तो इस स्थिति में ध्यान में रखते हुए जो राजीव गांधी और इनके बीच जो एग्रीमेंट हुआ, उस एग्रीमेंट के तहत तीन चीज आप लोग ध्यान रखना है। पहला, 1951 से 1961 तक, 1951 से 1961 तक जो भी लोग असम में आए हैं, ठीक, चाहे वो किसी भी कम्युनिटीज के हों, किसी भी रिलीजन के हों, उन सबको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या करेगी, अपना सिटीजनशिप मानेगी, उनको सिटीजनशिप देगी, उनको नागरिकता का अधिकार देगी। और नागरिकता का अधिकार नागरिक, नागरिक मानने के साथ साथ उनको पॉलिटिकल राइट्स भी प्रदान करेगी। पॉलिटिकल राइट्स मतलब राइट टू वोटिंग, ठीक है ना। यानी 1951 से 1961 तक सबको फुल सिटीजनशिप दिया जाएगा, ठीक, पूर्ण नागरिकता दी जाएगी। और पूर्ण नागरिकता के अंतर्गत उनको क्या-क्या होगा, राइट टू वोटिंग के साथ साथ नागरिकों को जितने राइट्स होते हैं वो सारे राइट्स हैंड ओवर किए जाएँगे। जो भी लोग 1951 से 1961 के बीच में आए हैं उन सबको, क्लियर ना, उन सबको ये दिया जाएगा। क्लियर? यहाँ पर दूसरा उन, उन, दूसरा जो एग्रीमेंट था उसके तहत 1961 से लेकर 1971 तक जो लोग आए हैं उनको सिटीजनशिप दिया जाएगा, नागरिकता दी जाएगी, लेकिन बट राइट टू वोट नहीं दिया जाएगा। 1961 से 1971 के बीच जो लोग आए हैं, देखिए असम एग्रीमेंट के ये दूसरा पॉइंट है, 1961 से लेकर 1971 के बीच जो लोग भी आए हैं उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपना नागरिक मानेगी, नागरिकता देगी, लेकिन राइट टू वोट नहीं देगी, मतदान करने का अधिकार उनको नहीं दिया जाएगा। क्लियर ना? पहला में क्या था, 1951 से 1961 में सबको पूरी तरह से नागरिक माना जाएगा और उनको सारी नागरिकता के अधिकार दिए जाएँगे। जो भी एज ए सिटीजन के तौर पर जो भी राइट्स होते हैं वो सारे राइट्स उनको हैंड ओवर किए जाएँगे। क्लियर ना? सारे राइट्स उनको हैंड ओवर किए जाएँगे। क्लियर यहाँ पर?
सेकंड में क्या है, 1961 से 1971 के बीच कि जो भी लोग हैं जो 1961 से 1971 के बीच आए हैं उनको क्या गवर्नमेंट करेगी, अपना सिटीजनशिप देगी, लेकिन राइट टू वोटिंग नहीं देगी, राइट टू वोट नहीं, ठीक है ना, मतदान करने का अधिकार उनको नहीं मिलेगा। और तीसरा ये था 24 दिसंबर 1971 के पहले तक, 24 दिसंबर यानी 1961 से लेकर 24 दिसंबर 1971 तक जो भी आए हैं, यहां पर थोड़ा सा ऐड कर लीजिएगा, एक मिनट, 24 दिसंबर 1971 तक जो भी लोग आए हैं उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या करेगी, अपना नागरिक मानेगी, लेकिन राइट टू वोट नहीं दी जाएगी। क्लियर, क्लियर ना? ये असम एग्रीमेंट का सेकंड पॉइंट। हाँ, अब आ रहे हैं, जस्ट अभी आ रहे हैं। <laughs> अब 25 दिसंबर, ठीक, अब 25 दिसंबर 1971 को या उसके बाद, ठीक ना, आफ्टर लेफ्ट द असम, यानी कि 25 दिसंबर 1971 को या उसके बाद जो भी असम में आए हैं सबको भा-, ब-, असम छोड़कर जाना पड़ेगा, चाहे वो किसी भी रिलीजन के हों, किसी भी कास्ट के हों, कोई भी हो। 25 दिसंबर 1971 को, ठीक है ना, समझ रहे ना, 25 को भी कोई आया है 1971 में, उसको या उसके बाद कोई आया है, उन सबको, चाहे वो किसी भी रिलीजन को, किसी भी कम्युनिटीज के हों, किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हो, उन सबको असम छोड़कर जाना पड़ेगा। क्लियर ना? 25 दिसंबर 1971 को, समझ रहे आप लोग? ये असम एग्रीमेंट का तीसरा पॉइंट था। तो हमेशा आप लोग ध्यान रखना है कि असम एग्रीमेंट जो हुआ था वह क्या कह रहा है कि 24 दिसंबर 1971 तक जो लोग हैं उन्हीं को केवल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपना सर्टिफाइड नागरिक सिटीजनशिप मानेगी, और उसके बाद जो भी लोग आए हैं 24 दिसंबर 1971 के बाद, यानी 25 दिसंबर 1971 को या उसके बाद जो भी लोग आए हैं असम में आए हैं, चाहे किसी भी पर्पस के आए हों, किसी भी कास्ट के, रिलीजन के हों, उन सबको असम छोड़कर जाना पड़ेगा। और चौथा एग्रीमेंट क्या क्या है कि गवर्नमेंट एनआरसी जारी करेगी। यानी कौन असम के मूल नागरिक हैं, कौन मेन ओरिजिन माने जो असम के मूल नागरिक हैं और कौन घुसपैठिए हैं, उनके बीच डिफरेंसेज पैदा करने के लिए, करने को लेकर, उनकी आइडेंटिफिकेशन को लेकर एनआरसी जारी किया जाएगा। ठीक है ना, एनआरसी जारी किया जाएगा। तो ये असम एग्रीमेंट का चौथा पॉइंट था। और पांचवा हमेशा ध्यान रखिएगा कि असम की जो अपनी कल्चरल डाइवर्सिटीज है, कल्चरल अपनी आइडेंटिफिकेशन है, उसको कंजर्व करने को लेकर, उसको संरक्षित करने को लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उनको स्पेशल पैकेज देगी। असम के विकास को लेकर, यह भी नोट करते चलेगा, असम के डेवलपमेंट को लेकर, असम की सांस्कृतिक विविधता को बनाए रखने को लेकर, कल्चरल डाइवर्सिटीज को कंजर्व करने को लेकर सेंट्रल गवर्नमेंट उनको स्पेशल फंड देगी। ठीक है ना, असम के विकास को लेकर, उनकी सांस्कृतिक विविधता को बनाए रखने को लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा स्पेशल फंड प्रोवाइड किया जाएगा, विशेष धन जो है वह उपलब्ध कराया जाएगा डेवलपमेंट के रिगार्डिंग और किसके रिगार्डिंग, उनकी कल्चरल डाइवर्सिटीज को, सांस्कृतिक विविधता को संरक्षित करने को लेकर, कल्चरल डाइवर्सिटीज को कंजर्व करने को लेकर। क्लियर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा फंड अवेलेबल कराया जाएगा। क्लियर, यानी असम के डेवलपमेंट को लेकर। क्लियर, यहां पर ये असम एग्रीमेंट था। क्लियर, लेकिन असम एग्रीमेंट होने के बावजूद गवर्नमेंट ने इस एग्रीमेंट को अभी तक लागू नहीं किया गया, अभी तक गवर्नमेंट इसको लागू नहीं की। क्लियर ना, अभी तक गवर्नमेंट ने इसको लागू नहीं किया। तो फिर कुछ लोग 2014 में सुप्रीम कोर्ट गए, गवर्नमेंट माने सुप्रीम कोर्ट गए थे 2013 या 14 में कुछ लोग सुप्रीम कोर्ट गए, यानी असम एग्रीमेंट को लागू कराने को लेकर और एनआरसी को जारी कराने को लेकर, एनआरसी को जारी कराने को लेकर, समझ आप लोग ना, कुछ लोग सुप्रीम कोर्ट में 2014 में गए थे और फिर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया कि आप सेंट्रल गवर्नमेंट को सुप्रीम कोर्ट ने इंस्ट्रक्शन देते हुए, ठीक, 2018 में सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया था, 2017 या 2018 नहीं, 2017 में सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया और सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को इंस्ट्रक्शन दिया कि आप असम के लिए एनआरसी प्रिपेयर करें। आखिर असम के कौन मेन नागरिक हैं, असम के ओरिजिनली कौन नागरिक है, सिटीजन है, और जो घुसपैठी हैं उन कौन है, उनके बीच डिफरेंसेज पैदा करने को लेकर, ठीक, आप एनआरसी प्रिपेयर कीजिए।
सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है, ठीक है ना। और इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कब पिटीशन दायर की गई थी? 2014 में। और सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया है 2017 लास्ट ओवर में डिसीजन आया था। समझ आप लोग ना कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या गवर्नमेंट को इंस्ट्रक्शन दिया कि आप असम के लिए एनआरसी प्रिपेयर करें, जिसके द्वारा गवर्नमेंट यह पता कर सके कि असम का बेसिकली कौन ओरिजिनल नागरिक है, ठीक, और कौन माइग्रेंट है, घुसपैठिए हैं, क्लियर ना। और एनआरसी को प्रिपेयर करने के लिए, करने को लेकर कैसे एनआरसी को प्रिपेयर किया जाएगा, कैसे रजिस्टर तैयार किया जाएगा, इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कोई भी गवर्नमेंट को गाइडलाइन नहीं जारी किया, बल्कि यह सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर छोड़ दिया कि आप इसको लेकर गाइडलाइन तैयार कीजिए, इंस्ट्रक्शन लोगों को दीजिए और उस इंस्ट्रक्शन के आधार पर ही आप एनआरसी तैयार कीजिए। और गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने, आप हमेशा ध्यान रखना है, और सेंट्रल गवर्नमेंट ने एनआरसी को प्रिपेयर करने को लेकर ही, एनआरसी को प्रिपेयर करने को लेकर असम के लोगों को यह इंस्ट्रक्शन दिया कि आप आइए अपना डॉक्यूमेंट्स हमारे पास जमा कीजिए और उसी के आधार पर हम एनआरसी प्रिपेयर करेंगे। और उन्होंने क्या कहा डॉक्यूमेंट्स के रूप में कि जिसका भी, जिसके भी नाम माने, जिसके भी अगर गार्जियन माने पुरखों का नाम या फादर मदर या फादर इन लॉ या किसी का भी नाम, ग्रैंड फादर या ग्रैंड मदर, किसी का भी नाम अगर पहले एनआरसी में शामिल रहा है, आपके घर के किसी भी मेंबर्स का नाम, केवल आपका ही नहीं बल्कि आपके दादाजी का, दादी का, नाना या नानी, किसी का भी नाम जो पहला जो एनआरसी 1951 में जारी किया गया था उस एनआरसी में उनका नाम होना चाहिए, ऐसा कोई प्रूफ, ठीक है ना। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने असम के लोगों को क्या मौका दिया एनआरसी प्रिपरेशन को लेकर कि उन्हीं लोगों के लिए रजिस्टर तैयार किया जाएगा। भाई आप कुछ सबूत तो दोगे ना कि हम असम के मूल नागरिक हैं, आपको कुछ ना कुछ प्रूफ तो देना पड़ेगा। और प्रूफ के तौर पर गवर्नमेंट ने क्या मांगा कि आपके family मेंबर का किसी का भी, कोई जरूरी नहीं कि आपका ही, आपके family मेंबर के किसी का भी अगर उन पहला एनआरसी में उनका नाम शामिल रहा है तो उसके संबंध में कोई प्रूफ, क्लियर ना। और दूसरा उन्होंने गवर्नमेंट ने कहा कि 1971 के पहले तक आपका वोटिंग लिस्ट में अगर नाम शामिल रहा है, आपने वोट दिया है, ठीक, तो उससे रिगार्डिंग आपको प्रूफ देना पड़ेगा।
ठीक, कि आप 1971 के पहले से रह रहे हैं तो भाई आपको प्रूफ देना पड़ेगा, आपके पास जमीन का जायदाद होना, जमीन आपने खरीदा है, जमीन खर, बन, मकान बनवाया है, ठीक, प्रॉपर्टीज खरीदा है तो उसका डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, या आपने वहां से एजुकेशन ली है तो उसका डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, या 1971 के पहले तक आपका वोटर आईडी में नाम अगर शामिल रहा है तो वह प्रूफ दीजिए, और इसके आधार पर आप प्रूफ देंगे तब आपका नाम शामिल किया जाएगा। तो गवर्नमेंट ने क्या क्या प्रूफ मांगा? पहला प्रूफ के तौर पर मांगा कि अगर आपके ग्रैंडफादर या ग्रैंड मदर्स किसी का भी नाम पहले एनआरसी में शामिल रहा हो। पहला एनआरसी कब इशू किया गया था? 1951, क्लियर ना, 1951 में शामिल किया गया था। तो उसमें अगर आपका नाम शामिल रहा है तो आप कोई प्रूफ दीजिए। और दूसरा उन्होंने क्या कहा कि 1971 के पहले तक किसी भी चुनाव में अगर आपने पार्टिसिपेट किया है, क्लियर ना, किसी भी चुनाव में अगर आपने पार्टिसिपेट किया है तो उस चुनाव में वोटर लिस्ट में आपका नाम शामिल रहा है तो उससे रिगार्डिंग आप प्रूफ दीजिए। या 1971 के पहले से आप भारत में रह रहे हैं तो आपने जमीन खरीदा हो या कुछ भी ऐसा किया हो, राशन कार्ड बनवाया हो या कुछ भी, तो आप उसके रिगार्डिंग प्रूफ दीजिए। क्लियर ना, आप 1971 के पहले से रह रहे हैं तो आपके फादर मदर ने या आपके ग्रैंड फादर या किसी ने भी जमीन प्रॉपर्टी जो कोई खरीदा होगा तो उसका डॉक्यूमेंट्स आप देंगे। ये मकान आप ही का है, इससे रिगार्डिंग प्रूफ आप देंगे ना कि ये मकान हमारे फादर ने अब खरीदा था, इस आदमी से खरीदा था, क्लियर, उससे रिगार्डिंग प्रूफ देंगे तो उसी प्रूफ के आधार पर एनआरसी तैयार होगी। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इक्कीस, छब्बीस जून, छब्बीस जून 2019 को पहला एनआरसी, दूसरा एनआरसी असम के लिए जारी किया था। भारत सरकार ने दूसरा एनआरसी कब जारी किया? 26 जून 2019 को। 26 जून 2019 को दूसरा एनआरसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जारी किया। दूसरा एनआरसी, पहला एनआरसी कब जारी किया था? 1951 में। और ये दूसरा जो एनआरसी जारी किया गया था ये ओनली फॉर असम, केवल असम के लिए था, क्लियर ना, केवल असम के लिए था, 26 जून उन्नीस दो हजार उन्नीस, क्लियर। पहला जो एनआर माने सेकंड जो एनआरसी जारी किया गया था 26 जून 2019। इस लिस्ट में एक लाख एक लाख दो हजार चार सौ बासठ लोगों के नाम शामिल नहीं थे। पहले एनआरसी में एक लाख दो हजार चार सौ बासठ लोगों के नाम एडेड नहीं थे, जो ये दावा कर रहे थे कि हम असम के मूल नागरिक हैं, लेकिन इन्होंने अपना कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं दिया था, कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं दिया था, ठीक है ना। यही एक लाख दो हजार चार सौ बासठ लोग एनआरसी का विरोध करते हुए गवर्नमेंट के ऊपर दावा एलिगेशंस लगाया गया था कि हमारा नाम एनआरसी में छूट गया है। इन्होंने अपने नाम को ऐड कराने को लेकर कोई लीगल डॉक्यूमेंट्स नहीं दिए थे, कोई भी लीगल डॉक्यूमेंट्स नहीं दिए थे, ठीक है ना। कोई भी दस्तावेज गवर्नमेंट को अवेलेबल नहीं कराए थे कि मेरे पास ये दस्तावेज है और इस डॉक्यूमेंट्स के आधार पर हम असम के मूल नागरिक हैं, जो असम एग्रीमेंट के तहत हुआ था। क्लियर। फिर भी गवर्नमेंट ने इनको दूसरा मौका दिया था कि भाई आप इसमें से गलती से कुछ लोग छूट भी गए होंगे, इनको सेकंड ऑप्शन दिया गया था कि आप आइए और अपना डॉक्यूमेंट्स दिखाइए, हम आपका नाम फिर शामिल करेंगे। क्लियर। तो दो दो गवर्नमेंट ने उसके बाद एक और मौका दिया, तीन तीन मौका दिया गया, फिर भी कुछ लोग छूटे हैं जिनका नाम एनआरसी में शामिल नहीं है और वे अपने आप को असम का मूल नागरिक बताते हैं, लेकिन उन्होंने गवर्नमेंट के सामने कोई डॉक्यूमेंट्स प्रेजेंट नहीं किया। क्लियर ना? तो यही मामला विवाद में है, समझे ना। और एनआरसी जो जारी इशू किया गया है, इसमें हमेशा ध्यान रखिएगा, रखना है कि जिन लोगों का नाम एनआरसी में शामिल नहीं है, ये एक लाख दो हजार चार सौ बासठ लोग, इन सबको वापस जाना होगा। अगर बांग्लादेश से आए हैं तो बांग्लादेश वापस जाना होगा, बिहार से आए हैं तो बिहार <laughs> वापस आना होगा, यूपी से आए हैं तो यूपी वापस आना होगा, और ये ठीक है ना, सबको वापस जाना होगा। और इस दिशा में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, भारत सरकार ने इस पर पहल भी की है और इसके तहत बहुत सारे जो माइग्रेंट जो आए हुए थे, इंट्रूडर्स घुसपैठिए, उनको बांग्लादेश को वापस भी किया गया है। बांग्लादेश ने उनको एक्सेप्ट भी किया है, क्योंकि हमारे रिलेशनशिप जो बांग्लादेश से हैं वह अच्छे हुए हैं। और इसी रिलेशनशिप को सुधारने को लेकर मैंने आपसे पहले भी चर्चा किया था कि बांग्लादेश को हमने 101 इनक्लेव दिए हैं और बदले में बांग्लादेश ने हमें 51 इनक्लेव दिया है, इसी रिलेशनशिप को सुधारने को लेकर। क्लियर ना? और इसका बेनिफिट्स मिला कि हमने इनको जब वापस बांग्लादेश को हैंड ओवर किया तो बांग्लादेश ने एक्सेप्ट किया और इन सारे लोगों को अपने यहाँ शामिल किया। बांग्लादेश ने एक्सेप्ट किया कि हाँ ये हमारे नागरिक हैं और इनको बांग्लादेश ने स्वीकार कर लिया। क्लियर ना? लेकिन अभी भी कुछ लोग जो बसे हुए हैं उनको बाहर करना है और इसी को लेकर असम के लोग विरोध कर रहे हैं। क्लियर ना?
एनआरसी समझ में आ गया। अब देखो आप लोग असम के लोग सीएए का विरोध क्यों कर रहे हैं, ठीक, असम के लोग सीएए का विरोध क्यों कर रहे हैं? तो बेसिकली असम के लोग सीएए का जो विरोध कर रहे हैं वे पूरे असम के लोग नहीं कर रहे हैं, क्लियर ना। अगर असम की हम लोग बात करें, ज्योग्राफिकल कंडीशन की बात करें, तो असम में दो वैली है, एक ब्रह्मपुत्रा वैली है और एक बराक वैली है। बराक, ठीक है ना, बराक वैली है ज्योग्राफिकल व्यू पॉइंट से। जो ब्रह्मपुत्रा वैली है उसमें जो है ज्यादातर जो है असम के मूल लोग रहते हैं, ठीक है ना। जो असम के जो मेन ओरिजिन जो है वे लोग ब्रह्मपुत्रा वैली में रहते हैं, समझे आप लोग ना। और जो बराक वैली है वहां पर जो डोमिनेंसी है वह बंगाली लोगों की है, बंगाली डोमिनेंसी है, यानी बांग्ला भाषा बोलने वाले लोगों की डोमिनेंसी है, जबकि ब्रह्मपुत्रा वैली में असमी लोगों की डोमिनेंसी है। तो स्वाभाविक सी बात है बराक वैली में बांग्लादेश मतलब बांग्ला बोलने वाले लोगों की डोमिनेंसी है, तो स्वाभाविक सी है बांग्लादेश कहां पर बोला जाता है, बांग्लादेश, ठीक। तो जो भी माइग्रेंट कर कर आए हुए हैं लोग, वे लोग बराक वैली में बस शिफ्टेड हैं, ठीक है ना, बराक वैली में शिफ्टेड हैं। तो बांग्ला जो असम में जो है बराक वैली के लोग सीएए का सपोर्ट करें कि नहीं लागू होना चाहिए, क्लियर ना। जबकि असम में जो ब्रह्मपुत्रा घाटी में जो लोग रह रहे हैं, ब्रह्म-, ब्रह्मपुत्रा वैली में लो-, लोग जो रह रहे हैं, जो असम के मूल नागरिक वो लोग हैं, वे लोग सीएए का विरोध कर रहे हैं, समझ गए ना, सीएए का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि उनका मानना है कि अगर सीएए लागू हो गया है तो जो भी बांग्लादेश से आए हुए हैं, ठीक है ना, चाहे वो हिंदू ही क्यों ना हो, माने बौद्धिस्ट ही क्यों ना हो, जैन ही क्यों ना हो, वे भी असम में उनको रहने का लाइसेंस मिल जाएगा। जबकि उनका मानना है कि असम में 1971 के बाद, वो तो सीधे मांग के थे 1950 के बाद असम में कोई भी आया हो, चाहे वो किसी भी कास्ट का क्यों ना हो, किसी भी रिलीजन का क्यों ना हो, भले वो हिंदू ही क्यों ना हो, ठीक है ना, वह अगर असम में आया हुआ है तो उसको भी जिस स्टेट से आया है उस स्टेट में उसको वापस भेजा जाए, उस स्टेट में उसको वापस भेजा जाए। लेकिन जैसे अगर सीएए लागू हो जाएगा तो जो भी असम में जो लोग बांग्लादेश से आकर रह रहे हैं, भले वो गिने चुने कुछ ही लोग हों, वो रह रहे हैं, तो उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपनी सिटीजनशिप दे देगी, ठीक, उनको सिटीजनशिप दे देगी। तो जिस बात को लोग लेकर वो लोग शुरू से मूवमेंट चला रहे हैं, ठीक, तो वह इनकी बात को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्सेप्ट नहीं की। और आज इनको लेकर मान लीजिए कि इन हिंदुओं को लेकर या बौद्धों को, जैनों को लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको नागरिकता दे दी, तो हो सकता है उनको इस बात का डर इस बात का भी है कि आने वाले समय में हो सकता है कि कोई दूसरी गवर्नमेंट आए तो इनको भी कोई ना कोई एक्ट लाकर इनको भी परमानेंट नागरिकता दे दे। क्लियर ना? तो इसी बात को लेकर असम के लोग विरोध कर रहे हैं, समझ रहे ना? तो अगर आपसे पूछ दे कि एनआरसी और सीए में क्या डिफरेंसेज है तो क्या बताओगे आप लोग? यह नागरिकों के आइडेंटिफिकेशन को लेकर एक रजिस्टर है जिसमें किसी भी आधार पर कोई डिफरेंसेज नहीं किया गया। और सीए क्या कह, कह रहा है कि यह एक सिटीजनशिप देने का प्रोसीजर है, रजिस्टर्स नहीं है। दूसरा सीएए में, ठीक, सीएए में रिलीजन के आधार पर बात की गई, नागरिकता देने की बात की गई, क्लियर। जबकि एनआरसी में कोई भी रिलीजन किसी भी कास्ट पर या सिटीजनशिप देने की बात नहीं कर रहा है, बल्कि इनको हटाने की बात की जा रही है, रिमूव करने की बात की जा रही है कि यहां से भाई आप इनको हटाइए, ठीक है। तो हमेशा सीए क्या है, नागरिकता देने की बात करता है, और एनआरसी नागरिकता लेने की बात करता है, हटाने की बात करता है, क्लियर ना, नागरिकता हटाने की बात करता है। दूसरा सीएए में धर्म के आधार पर डिवीजन है, रिलीजन के आधार पर डिवीजन है, जबकि एनआरसी में किसी के आधार पर भी डिवीजन है, ना रिलीजन के आधार पर है ना कास्ट के आधार पर है, किसी के आधार पर भी डिवीजन नहीं है, क्लियर ना। इन सबको वापस जाना हो तो एनआरसी और सीए में यही डिफरेंस है। एनआरसी सीए क्या कह रहा है कि 31 दिसंबर 2014 के पहले आने वाले लोगों के लिए लागू है, ठीक है ना, जबकि एनआरसी है, जबकि एनआरसी क्या है कि 24 दिसंबर 1971 के पहले तक जो लोग आए हैं उन्हीं का नाम इस लिस्ट में आएगा, बाकी जो भी आए हुए हैं सबको बाहर जाना पड़ेगा, क्लियर ना, क्लियर ना। तो यही असम एग्रीमेंट कहलाता है और एनआरसी और सीए में यही डिफरेंसेज है। कोई डाउट, कोई डाउट नहीं ना? अरे बोल नहीं रहे हो आप लोग भाई पीछे, कोई डाउट नहीं ना, कोई डाउट नहीं ना, क्लियर ना? किसका? हाँ, हम्म, हम्म, उसका नॉर्मल कंडीशंस। उसके बाद सारे लोग जो भी आएंगे एक थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2014 के बाद जो भी आएंगे, चाहे पाकिस्तान, बांग्लादेश या अफगानिस्तान के ही माइनॉरिटीज ही क्यों नहीं भारत हैं, उन सबको लीगल प्रोसीजर्स को फॉलो करना पड़ेगा। और लीगल प्रोसीजर्स क्या है? रजिस्ट्रेशंस और नेचुरलाइजेशंस, ठीक है ना, उसको फॉलो अप करेंगे तब जाकर उनको सिटीजनशिप मिलेगी।
तो यही आपको सी ए ए है और एन आर सी या ये। अब आइए नया टॉपिक शुरू कर लेते हैं, कोई डाउट नहीं ना? नहीं एक, हाँ क्या बोले, क्या बोले? नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर्स, अच्छा नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर चूंकि हर दस साल पर, ठीक है ना, हर दस साल पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपना पॉपुलेशन इंडेक्स जारी करती है, हर टेन ईयर्स पर। और इसकी शुरुआत जो अगर, अगर हम लोग बात करें तो लॉर्ड मेयो के समय से शुरू हुई थी, एटीन सेवेंटी वन शुरुआत वहां से हुई थी। लेकिन लॉर्ड लिटन के समय से एटीन एटी वन से लगातार हर दस साल पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपना पॉपुलेशन इंडेक्स जारी करती है। तो जो भी पॉपुलेशन इंडेक्स जारी किए थे तो उसी को नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर कहा जाता है, ठीक है ना। अभी कोरोना की वजह से अभी डाटा हमें दो हज़ार इक्कीस में ही आ जाना चाहिए था, ठीक है ना, लेकिन अभी तक डाटा इसलिए है क्योंकि कोरोना काल में सब कुछ पोस्टपोन्ड था और अभी उसको लेकर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, हो सकता है कि आ जाए डाटा एक, एक आध साल में। तो हर दस साल पर गवर्नमेंट अपना पॉपुलेशन इंडेक्स जारी करती है, ठीक है ना, तो उसी को पॉपुलेशन रजिस्टर्स, बस वही पॉपुलेशन सेंसस यही है। क्वेश्चन यहाँ पर प्री के लिए बन जाता है कि पहले किस गवर्नर जनरल के ये में आया था, तो लॉर्ड मेयो ने शुरुआत की थी, ठीक। और लॉर्ड रिपन के, लॉर्ड लिटन के समय से, नहीं रिपन सॉरी, लॉर्ड रिपन के समय से यह लगातार द, हर दस साल पर अठारह सौ इक्यासी से शुरू हुआ, क्लियर ना। और एक चीज और भी आप लोग ध्यान रखिएगा, अपने लेवल पर तैयार कर लेना है कि बीच का एक ऐसा डिकेड रहा जहां पर हमारी पॉपुलेशन जो है वह ग्रोथ करने, करने के बजाय उसमें डिक्लाइनेशन हुआ है, निगेटिव ग्रोथ हुआ है, ठीक है ना। हाँ, निगेटिव ग्रोथ हुआ है, वो शायद उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ इक्कीस के बीच, second first world war, first world war, ठीक है ना। तो बीच का जो एक डिकेड है वहां पर हमारी पॉपुलेशन का निगेटिव ग्रोथ हुआ है, कितना ग्रोथ हुआ है वो आप लोग ध्यान रख लेंगे, क्लियर। अब आइए इसी से एक रिलेटेड है एनआरआई। एनआरआई क्या कहलाता है? अनिवासी भारतीय यानी नॉन रेसिडेंशियल इंडियन। ये होते क्या है?
कितने दिनों के लिए? नहीं, जो भी तो नहीं, वैसे इंडियंस जो भारतीय नागरिक होते हैं, इंडियन सिटीजन ही होते हैं, लेकिन साल में कम से कम एक सौ बयासी दिन, एक सौ बयासी दिन देश से बाहर, चाहे तो बिजनेस के भी पॉइंट से या एजुकेशन के वजह से या टूर के वजह से, किसी भी पर्पज से एक सौ बयासी दिन देश से बाहर रहते हो तो उन्हें हम लोग एनआरआई कहते हैं। ये इंडियन पासपोर्ट को ही होल्ड करते हैं, भारत के ही नागरिक होते हैं, लेकिन साल में कम से कम 182 डेज वह देश से बाहर रहते हों, एक सौ बयासी दिन वह देश से बाहर रहते हों तो उन्हें हम लोग एनआरआई कहते हैं। ये इंडियन पासपोर्ट को होल्ड करते हैं, भारतीय नागरिक होते हैं, लेकिन किसी खास पर्पस को लेकर वह साल में कम से कम एक सौ बयासी दिन देश से बाहर रहते हों तो उन्हें हम लोग एनआरआई कहते हैं। एक सौ बयासी दिन, क्लियर ना? ये भारतीय नागरिक होते हैं, हमेशा ध्यान रखिएगा आप लोग, इंडियन पासपोर्ट को होल्ड करते हैं, लेकिन कुछ किसी स्पेसिफिक काम की वजह से देश से कम से कम छह महीने या उससे ज्यादा दिन बाहर रहते हो तो उन्हें ही हम लोग एनआरआई। क्लियर? अब इसी से रिलेटेड एक होता है पीआईओ। क्या हो जाएगा पीआईओ का मतलब? पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, भारतीय मूल के लोग। PIO, person of Indian origin, भारतीय मूल के लोग। ठीक, ये पीआईओ का क्या हो जाता है मतलब? अच्छा, और देखो ये आप लोग को पीआईओ का मतलब हो गया पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, भारतीय मूल के लोग। वैसे लोग जो कभी भारत के नागरिक रहे हों, इंडियन सिटीजन्स रहे हों या इंडियन पासपोर्ट को होल्ड करते रहे हों, क्लियर ना? भारतीय पासपोर्ट को कभी एक समय रखे हुए हों, या जिनके मदर या फादर्स या जिनके ग्रैंडफादर या ग्रैंड मदर्स या जिनके नाना नानी में से कोई भी, क्लियर, 1935 के भारत शासन अधिनियम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के अकॉर्डिंगली भारत के नागरिक रहे हों, हमेशा देखिए पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन का मतलब क्या हो गया कि वैसा व्यक्ति जो कभी खुद ही भारत का सिटीजन रहा हो या जिसने कभी भारत का पासपोर्ट होल्ड किया हो और अभी वह दूसरे देश का नागरिक है, पहला कंडीशन क्लियर ना। या वैसा व्यक्ति जिसके मदर फादर्स, ठीक, या दादा दादी, ग्रैंडफादर या ग्रैंड मदर्स, ठीक, में से कोई भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के अकॉर्डिंगली भारत का नागरिक रहा हो, भारत में रहता हो, क्लियर ना, और वह व्यक्ति अभी विदेश में रहता हो, विदेश की सिटीजनशिप लिए हो, तो उसी को हम लोग citizen of person of Indian origin कहते हैं, क्लियर ना। माने जो कभी भारत का नागरिक रहा हो, भले वह नहीं रहा हो, लेकिन और उसके माता पिता, दादा दादी, नाना नानी में से कोई भी 1935 के एक्ट के तहत भारत का नागरिक रहा हो, ठीक, यानी इंडियन टेरिटोरीज में रहा हो, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, person of Indian origin, clear ना। यानी उसके दादा दादी, नाना नानी या मदर फादर में से कोई भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ फै-, उन्नीस सौ नाइनटीन थर्टी फाइव के अकॉर्डिंगली इंडियन टेरिटोरीज में रहे हों, ठीक, तो वैसे व्यक्ति को हम लोग क्या कहेंगे, पीआईओ। क्लियर, क्लियर ना, पीआईओ माने जो कभी भारत में रहा हो लेकिन अभी प्रेजेंट समय में वह किसी दूसरे देश का नागरिक है, तो उसी को हम लोग पीआईओ कहते हैं, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन। अब देखिए पीआईओ ये हो गया। अब यहां पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पीआईओ को लेकर एक कार्ड इशू किया था 2002 में, पीआईओ कार्ड 2002 में पीआईओ कार्ड इशू किया गया था, ठीक। पीआईओ कार्ड इशू करने का मतलब क्या हो गया, देखो आप लोग हमेशा ध्यान रखें 1991 के बाद हमेशा एक चीज को ध्यान रखना कि ग्लोबल लेवल पर जो इकोनॉमिक बाउंड्री थी वह इकोनॉमिक बाउंड्री टूट चुकी है। ग्लोबल लेवल पर इकोनॉमिक बाउंड्री जो है, इकोनॉमिक बाउंड्री जो है हमारी टूट चुकी है। आज ग्लोबल लेवल पर हर देश एक दूसरे से बहुत ही नजदीक है, खासकर इकोनॉमिक मामले में। हर देश का एक ही मोटो है कि हमारे यहाँ ज्यादा से ज्यादा फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो, एफडीआई आए, और एफडीआई को लेकर ही हर गवर्नमेंट अपने लेवल पर कोई ना कोई माने स्कीम शुरू करते रहती है या अपने लेवल कोई ना कोई एक्टिविटीज करते रहती है, ठीक है ना, अपने लेवल पर। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी इसी मुद्दे को ध्यान में रखते हुए जो भारत के जो लोग थे, जिनकी जड़ें भारत की थी, जो कभी भारत के नागरिक रहे हैं, उनको भी अपने देश में एफडीआई को लेकर इंटरेक्ट करने को लेकर कि आप आइए, भारत आपका देश रहा है और आप देश के डेवलपमेंट में आप अपना भी कंट्रीब्यूशन दे, उसी को लेकर पीआईओ कार्ड इशू किया गया। और दूसरा, ऐसे लोग की हमेशा शिकायत रहती थी कि भाई हमें भारत आने में पासपोर्ट को लेकर या वीजा को लेकर, पासपोर्ट तो उनके पास ऑलरेडी था, वीजा को लेकर हमेशा प्रॉब्लम हुआ करती थी, हमें टाइम पर वीजा नहीं मिल पाता था, हमें एट रैंडम भारत अगर आना है तो हमें टाइम पर वीजा नहीं मिल पाता था, इनकी हमेशा ये कंप्लेन रहा करती थी। तो गवर्नमेंट ने इन दोनों पर्पस को ध्यान में रखते हुए पीआईओ कार्ड इशू किया 2002 में। पहला ऑब्जेक्टिव क्या था कि आप भाई भारत के नागरिक कभी रहे हैं, आपकी जड़ें भारत में रही हैं, तो भारत के डेवलपमेंट को लेकर आपका भी कंट्रीब्यूशन होना चाहिए, आपका भी भारत के डेवलपमेंट को लेकर आपका सपोर्ट रहना चाहिए। और दूसरा, उनकी जो मेजर डिमांड थी कि हमें वीजा वगैरह में बड़ी बहुत परेशानी होती है, हम जब चाहते हैं हम नहीं मिल पाता है, क्योंकि भारत में लॉ रूल्स एंड रेगुलेशन इतने कठिन है, इतने टफ प्रोसीजर्स हैं कि उनको वीजा मिलने में भी परेशानी होती है। उस चीज़ को कंप्लेन हुए हमेशा किया करते थे, तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पीआईओ कार्ड कब इशू किया? 2002 में। 2002 में पीआईओ कार्ड। इस कार्ड के बेनिफिट्स ये हैं कि जिस भी व्यक्ति को, हमेशा ध्यान रखिएगा, जिस भी विदेशी व्यक्ति को जो कभी अभी दूसरे देश का नागरिक है लेकिन कभी भारत में रहा हो, ठीक, उसको अगर पीआईओ कार्ड अगर इशू हो जा रहा है, तो पीआईओ कार्ड अगर इशू हो जा रहा है तो उसको 15 वर्षों के लिए वीजा मिल जाएगा। ये पीआईओ जो कार्ड हो गया एक तरह से वीजा का काम करेगा और 15 वर्षों के, के लिए यह पीआईओ कार्ड वैलिड रहेगा इशूइंग डेट से, ठीक है ना। इशूइंग डेट से ये जो पीआईओ कार्ड है कितने दिनों के लिए वैलिड रहेगा? 15 वर्ष के लिए। और PIO card just like a visa, just like a visa, PIO card is equivalent as a visa. यानी कोई भी व्यक्ति जिसको पीआईओ कार्ड इशू हुआ है वह 15 वर्षों के लिए अंदर कभी भी भारत आ सकता है, कभी भी भारत आ सकता है। उसको भारत आने के लिए वीजा की कोई आवश्यकता नहीं है, कभी भी at a time at random कभी भी भारत आ सकता है। क्लियर?
अब वीजा लेने की उसको जरूरत नहीं है। अगर वह सोच रहा है कि भाई हमें रात का डिनर जो है घर में करना है, अपने family मेंबर के साथ या अपने रिलेटिव्स के साथ करना है, तो वह डायरेक्ट फ्लाइट के टिकट लेकर इंडिया आ सकता है और शाम का डिनर कर सकता है और जब चाहे वापस जा सकता है, कभी भी आ सकता है। तो ये कब, कब तक के लिए वीजा इसको दिया गया है? 15 वर्षों के लिए। दूसरा चीज आप ध्यान रखना है, दूसरा चीज आपको ध्यान रखना है कि जब वह भारत अगर आएगा, ठीक, जब वह भारत आएगा तो कम से कम 180 दिनों तक, 180 दिनों तक फॉरेनर्स रीजनल रजिस्ट्रेशंस ऑफिसर्स यानी एफ आर आर ओ, विदेशी क्षेत्रीय पंजीयक अधिकारी, विदेशी क्षेत्रीय पंजीकरण अधिकारी, पंजीकरण अधिकारी जिसको हम लोग एफ आर आर ओ बोलते हैं, F R R O, foreign regional registration officers. इस अधिकारी के पास अगर भारत अगर आ जा रहा है तो 180 दिनों के भीतर कभी भी उसे अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, ठीक है ना। 180 दिनों के भीतर कभी भी। भाई आप भारत आए हैं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को पता तो होना चाहिए कि हाँ भारत में आप आ गए हैं, ठीक, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जब तक ये पता नहीं होगा तब तक आपकी सिक्योरिटी का ख्याल कैसे रखेगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक। आप लोग जानते हो कि कोई भी अगर फॉरेनर्स अगर आपको आगरा घूमने आ रहा है तो आप हमेशा ध्यान रखना होगा कि अगर वह आगरा घूमने आ रहा है तो अपनी एम्बेसी को वह जरूर बताता है कि मेरा टूरिस्ट वीजा जो है मैं आगरा इस डेट को जा रहा हूं, इतने बजे जा रहा हूं, मेरे इस होटल में बुकिंग है, सब कुछ अपनी एम्बेसी को खबर करता है कि कल के डेट में अगर आगरा में कुछ हो जाए, कोई भी इंसिडेंट हो जाए, तो उसकी एम्बेसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कंसल्ट कर कर उसकी सिक्योरिटी को लेकर कोई ना कोई प्रोविजंस करे। हर फॉरेनर्स के लिए यह अप्लीकेबल होता है कि कोई भी फॉरेनर्स अगर आ रहा है तो कहां वह मूवमेंट कर रहा है, कहां पर रह रहा है, किस होटल में रुक रहा है, या अगर मान लीजिए कोई फॉरेनर्स आपका आगरा में पढ़ाई करने के लिए आ रहा है तो किस यूनिवर्सिटीज में है, किस कॉलेज में है, कहां पर वह मकान लेकर रह रहा है, सारा चीज आपको एम्बेसी में देने के साथ साथ कंसर्न थाने में भी देना होता है। क्योंकि मान लो एम्बेसी तो दिल्ली में है और आपके साथ कुछ अगर हो रहा है तो एम्बेसी कैसे कंसल्ट करेगी? तो एम्बेसी तुरंत थाने को इन्फॉर्म करेगी कि भाई आपके पास यहां पर वो लड़का रहता है, इस एड्रेस पर रहता है, आप उस पर ऊपर एक्शन लीजिए। क्लियर ना? तो इसीलिए कोई भी अगर पीआईओ मूल का व्यक्ति जो ऑलरेडी विदेशी है, दूसरे देश का पासपोर्ट होल्ड कर रहा है, वह अगर भारत एट रैंडम आ रहा है तो 180 दिनों तक के लिए उसको फ्री दिया गया है कि आप 180 दिनों के भीतर जो विदेशी क्षेत्रीय पंजीकरण अधिकारी हैं, foreigner, foreigner regional registration officers, उनके सामने आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है। रजिस्ट्रेशन करवाना क्या है मतलब कि आपको इनको इन्फॉर्म करना होगा कि हम भारत में आए हुए हैं 180 दिनों तक, ये माने 180 दिनों के भीतर कभी भी अगर 180 दिनों के बाद आप रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो आपके ऊपर एक्शन भी लिया जा सकता है। क्लियर ना? तो पीआईओ कार्ड वाले को क्या बेनिफिट्स है कि आपको जैसे पीआईओ कार्ड अगर इशू हो जा रहा है तो आपको 15 वर्षों के लिए कार्ड वैलिड रहेगा। एक तरह से 15 वर्षों के लिए आपको वीजा मिल गया है। आप जब चाहेंगे तब आप इंडिया आ सकते हैं। क्लियर? जब चाहेंगे तब भारत आ सकते हैं। और भारत आने के बाद, आने के डेट से 180 दिनों के भीतर आपको कभी भी फॉरेनर रीजनल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर, जिसको एफआरआरओ कहा जाता है, उसके सामने आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है। यानी रजिस्ट्रेशन करवाने का मतलब उसको इन्फॉर्म करना है कि मैं भाई आया हूं। क्लियर ना? ये पीआईओ कार्ड वाले को बेनिफिट्स है, दो बेनिफिट्स। और तीसरा बेनिफिट्स है कि जो भी एनआरआई को सुविधा मिलती है, सारा सुविधा पीआईओ कार्ड वाले को मिलेगी, सारा सुविधा पीआईओ वाले को मिलेगी। हाँ, लेकिन उन्हें कुछ ऐसे भी काम है जो कि गवर्नमेंट से परमिशन लेना पड़ेगा, जैसे कि कोई भी पीआईओ कार्ड वाला या एनआरआई एग्रीकल्चर लैंड नहीं ले सकता है, कृषि योग्य भूमि नहीं ले सकता है, रेसिडेंशियल प्लॉट ले सकता है, आगरा में चाहे तो फ्लैट वगैरह ले सकता है, ठीक है ना, मकान खरीद सकता है रेसिडेंशियल। लेकिन अगर चाहे कि आगरा की कोई एग्रीकल्चर फॉर्म है जहां पर खेती होती है तो एग्रीकल्चर लैंड एनआरआई और पीआईओ नहीं ले सकता है। क्लियर ना? दूसरा, कोई भी रिसर्च प्रोजेक्ट शुरू करना है, कोई भी रिसर्च वर्क करना है, समझ गए, या कोई भी मिशनरीज से संबंधित कोई एक्टिविटीज करनी है, मिशनरीज से संबंधित कोई एक्टिविटीज करनी है, या माउंटेनियरिंग करना है, माउंटेन, माउंटेन क्लाइंब माने क्लाइंबिंग क्या होता है, पहाड़ पर चढ़ने को क्या बोलते हैं, माउंटेनियरिंग करना होगा, तो वह काम करने के पहले गवर्नमेंट से आपको परमिशन लेना पड़ेगा। तीन चीज, रिसर्च, मिशनरीज और माउंटेनियरिंग का जो काम है वह पहाड़ पर चढ़ने वाला, वह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से परमिशन लेना पड़ेगा। ये तीन काम, बाकी सारी सुविधाएं उसको आपको मिलेंगी, सिवाय उसको पॉलिटिकल राइट्स नहीं मिलेंगे, ठीक, वोट देने का राइट्स नहीं मिलेगा, ठीक, एमपी और एमएलए का चुनाव लड़ने का राइट्स नहीं मिलेगा, ठीक, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति जैसे पद को होल्ड नहीं कर सकता है, इनको छोड़कर बाकी सारे राइट्स, ठीक है ना। मैंने आपको पहले भी चर्चा किया था फॉरेनर्स और सिटीजन में क्या डिफरेंसेज है, तो यही पॉलिटिकल राइट्स है जो कि फॉरेनर्स और आपको सिटीजन के बीच अंतर पैदा करता है, राजनीतिक अधिकार, ठीक। पॉलिटिकल राइट्स इनको केवल प्राप्त नहीं है, बाकी सिटीजन को जो जो राइट्स हैं वो सारे राइट्स पीआईओ वाले को भी मिलेंगे। क्लियर। अब उसके बाद आ जाओ आप लोग OCI, OCI overseas, overseas citizen of India, OCI overseas citizen of India, OCI overseas citizen of India, समुद्र पारीय नागरिकता, हिंदी में लिख लीजिएगा समुद्र पारीय नागरिकता, ओसीआई। ये बेसिकली ओसीआई जो शुरू किया गया था 2005 में, 2005 में, और किसकी सिफारिश पर? लक्ष्मीमल सिंघवी कमेटी की सिफारिश पर, सिंघवी कमेटी, लक्ष्मीमल सिंघवी कमेटी की सिफारिश पर इसको शुरू किया गया था, लक्ष्मीमल सिंघवी कमेटी की सिफारिश पर 2005 में। और इसी ओसीआई को हम लोग दोहरी नागरिकता भी कहते हैं। इसको क्या कहा जाता है? डबल सिटीजनशिप, दोहरी नागरिकता, दोहरी नागरिकता कहा जाता है, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया। ये कब शुरू किया गया था? 2005 में। क्लियर। किसके सिफारिश पर? लक्ष्मीमल सिंघवी समिति के रिकमेंडेशन पर। और इसे हम लोग क्या कहते हैं? Double citizenship.
अब यहां पर आप लोग देखो कि ओसीआई का मतलब क्या हो गया कि ओसीआई किसे कहा जाता है, पीआईओ और ओसीआई में क्या अंतर है। पीआईओ है कि वैसा व्यक्ति जो कभी भारत का सिटीजन रहा है, नागरिक रहा है, क्लियर, या तो वो खुद रहा है या उसके मदर फादर दादा दादी नाना नानी में से कोई भी रहे हो, और अभी एट ए टाइम वह व्यक्ति विदेश में माने दूसरे देश की सिटीजनशिप को टेक ओवर किया हो, क्लियर, पीआईओ इसको कहते हैं। और ओसीआई में क्या है कि वैसा व्यक्ति जो 26 जनवरी 1950, यानी वैसा व्यक्ति जो 26 जनवरी 1950 के बाद, ठीक है ना, 26 जनवरी 1950 के बाद कभी भारत का नागरिक रहा हो या नागरिक बनने की योग्यता रखता है, क्वालिफिकेशन रखता हो, समझ गए ना, वैसा पर्सन जो 26 जनवरी 1950 के बाद जब संविधान लागू हुआ उस डेट को या उसके बाद कभी भारत का नागरिक रहा हो, क्लियर, या नागरिक बनने की योग्यता रखता हो, कैप बने वह कैपेबल हो, सिटीजन बनने की योग्यता रखता हो, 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 ठीक है ना, है नहीं, जो नागरिक बनने की क्वालिफिकेशन रखता हो और वह अभी विदेश में दूसरे किसी देश का नागरिक है, तो उसी को हम लोग ओसीआई कहते हैं। ओसीआई किसे कहते हैं कि वैसा व्यक्ति जो 26 जनवरी 1950 को, ठीक, जब हमारा संविधान लागू हुआ था उस समय भारत का नागरिक था या नागरिक बनने की योग्यता रखता हो, समझ रहे हैं आप लोग ना, नागरिक बनने की योग्यता रखता हो या उसके मदर फादर या दादा दादी नाना नानी में से कोई भी 1950 के समय भारत के नागरिक रहे हो, ठीक, तो उस व्यक्ति को भी ओसीआई कहा जाएगा। तो पीआईओ में क्या है, जो कभी खुद ही भारत का नागरिक रहा है, ठीक है ना, या उसके दादा दादी नाना नानी में से कोई भी 1936 के 1935 के भारत शासन अधिनियम के तहत भारत के नागरिक रहे हो और जो विदेश में बस गया हो, क्लियर ना, उनको हम लोग पीआईओ। और यहां पर क्या है कि जो नागरिक हो या नागरिक बनने की क्वालिफिकेशन रखता हो तो उसको हम लोग ओसीआई, लक्ष्मीमल सिंघवी कमेटी के रिकमेंडेशन के आधार पर, क्लियर। इसको भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2005 में एक कार्ड इशू किया था, ओसीआई कार्ड, क्लियर। कब किया था ओसीआई कार्ड? 2005 में।
2005 में ओसीआई कार्ड इशू किया गया था। और जैसे वह कार्ड इशू होता है तो जैसे पीआईओ में जो कार्ड इशू हुआ था वह कार्ड कितने दिनों के लिए वैलिड था? 15 साल। लेकिन यहां पर जो कार्ड अगर इशू हो रहा है तो आप हमेशा ध्यान रखना है कि यह लॉन्ग लाइफ मल्टीपर्पस वीजा के रूप में इसको ट्रीट किया जाएगा। लॉन्ग लाइफ मल्टीपर्पस वीजा, आजीवन बहुउद्देशीय, क्या बोले? हाँ, ये ओसीआई है, बस OCI, OCI clear. Long life multipurpose visa, ठीक, आजीवन बहुउद्देशीय वीजा, क्लियर। अब पीआईओ में केवल 15 वर्षों के लिए वीजा ये था, वैलिड था। अब इसको पूरे लाइफ जब तक जिंदा है तब तक आपको वीजा की कोई आवश्यकता नहीं है, कोई भी आवश्यकता नहीं है, क्लियर ना? वीजा की कोई भी आवश्यकता आपको नहीं है पीआईओ कार्ड अगर इशू हो गया है तो। और प्लस पीआईओ में क्या था कि 180 दिनों के भीतर आपको एफआरआरओ के सामने रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी था, यहां पर कोई जरूरत नहीं है, कोई भी जरूरत नहीं है, क्लियर ना? कोई भी जरूरत नहीं है। और जैसी सुविधा आपको पीआईओ को मिलती है वही सेम सुविधाएं आपको यहां भी मिलेंगी। सारे नागरिकों के पॉलिटिकल राइट्स को छोड़कर सारे राइट्स आपको मिलेंगे, पॉलिटिकल राइट्स छोड़कर सारे राइट्स आपको प्रोवाइड गवर्नमेंट करवाएगी, समझ रहे ना? पॉलिटिकल राइट्स मतलब राइट टू वोट और plus right to participate the election of MP and MLA. Lok Sabha और रा-, विधानसभा के चुनाव लड़ने की आपको योग ये नहीं मिलेगी, पावर्स नहीं मिलेगा। आप राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का पद आप होल्ड नहीं कर सकते हो। तो मैंने मत, कहने का मतलब ये हो गया कि पॉलिटिकल राइट्स आपको अवेलेबल नहीं होंगे, बाकी सारे राइट्स आपको मिलेंगे, क्लियर ना? अब इसी को चूंकि हम लोग दोहरी नागरिकता भी कहते हैं, ठीक, तो यह जो बेसिकली ओसीआई कार्ड इशू किया गया है वह सिर्फ 16 देशों के नागरिकों के लिए। 16 देशों में कौन? जो भारतीय नागरिक हैं, जिनका जड़ें भारत में नहीं है, वह 16 देश लिख लीजिएगा। कौन कौन 16 देश हैं? Australia, लिखो 16 देश का नाम। Australia, Canada, Canada, France, Australia, Canada, France, Italy, हाँ इटली, अरे इटली को छोड़ दोगी, मनमोहन सिंह के समय ये आया था और इटली को आप छोड़ देंगे तो फिर तो बवाल ही खड़ा होगा। Canada, France, Italy, Finland, Greece, Ireland, Ireland, Netherland, Ireland, Netherland, New Zealand, New Zealand, पुर्तगाल, पुर्तगाल, Cyprus, पुर्तगाल, Cyprus, Sweden, UK, Britain, UK, हाँ United Kingdom, UK, USA, America, Switzerland, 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 clear ना? 16 देश हो गया। एक चीज और भी आप लोग ध्यान रखना है कि जो पीआईओ कार्ड था, पीआईओ जो कार्ड था उसको 2015 में, उसको 2015 में सोलह, सोलह नहीं भाई, Australia, Canada, France, Italy, Finland, Greece, Ireland, Israel, अरे इजराइल नोट कीजिए। अब एक चीज और आप लोग ध्यान रखना है कि ये जो पीआईओ कार्ड है, ये जो पीआईओ कार्ड है उसको 2015 में ओसीआई कार्ड में मर्ज कर दिया गया। अब पीआईओ कार्ड वैलिड नहीं है, ठीक है ना। पीआईओ कार्ड को 2015 में ओसीआई कार्ड में मर्ज कर दिया गया, माने मिला दिया गया। पीआईओ नोट कर लेना है, पीआईओ कार्ड को 2015 में किसमें मर्ज कर दिया गया? ओसीआई में, ओसीआई में मर्ज कर दिया गया, यानी मिला दिया गया। अब पीआईओ कार्ड का कोई मतलब नहीं है। और दूसरा चीज हमेशा ध्यान रखना है कि ओसीआई कार्ड जो है फोर्थ जनरेशन तक अवेलेबल होगा, चौथी पीढ़ी तक के लोगों को मिलेगा ओसीआई कार्ड, फोर्थ जनरेशन तक यह अप्लीकेबल है।
फोर्थ जनरेशन तक, ठीक है ना। यही पीआईओ और ओसीआई है। कोई डाउट नहीं ना? तो कल ये शुरू करेंगे प्रियम्बल, ठीक है ना। कल ये मैं नोट्स प्रोवाइड करवा दूंगा। यस, नहीं तो ये एक्चुअली Citizenship अमेंडमेंट एक्ट, हाँ नहीं, हाँ प्रियम्बल सब चीज लिखवाएंगे भाई, इसका नोट्स मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। ये मैं नोट्स।